आप सभी को रेमो का नमस्कार। उम्मीद करता हूँ सभी को बराबर आवाज़ मेरी पहुँच रही होगी। और सभी लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि ये Telegram channel maths by Ramo Telegram पे सर्च करके ज्वाइन कर लें। And maths by Ramo ji is the group name, जहां आप अपने डाउट्स डिस्कस कर सकते हो। और यहां पर क्लास की जो पीडीएफ्स होती हैं वो शेयर की जाती हैं, तो सुटेबल रहेगा कि आप उसको ज्वाइन करके रखें। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं। आज हम क्या करेंगे, आज दिन थोड़ा सा हल्का होगा, दो दिन काफ़ी भारी दिन हो गया आपके लिए। सो, आज कुछ हल्के हल्के क्वेश्चंस करवाऊंगा। देखिए यहाँ पर कुछ सोशल मीडिया पे अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हैं देन Instagram पे at the rate Ramo sir, Facebook at the rate Ramo sir official, Twitter is also Ramo sir official, so you can follow me on social media. चलिए शुरुआत करें। तो मैंने बोला आज कुछ आसान आसान क्वेश्चंस करेंगे क्योंकि दो दिन थोड़ा हैवी हो गया, कुछ लोगों ने बोला। सो, आसान आसान सवाल, थोड़ी सी क्लैरिटी मिलेगी। एंड देन अभी दो क्लास में और थियरी चलेगी आपकी, टुमारो डे आफ्टर टुमारो, उसके बाद थियरी खत्म, खूब सारे सवाल करेंगे, आपको CI SI में कभी कोई तकलीफ नहीं आएगी। तो आज कुछ सवाल हैं, छोटे छोटे सवाल हैं, पर इनको करेंगे थोड़ा सा क्लैरिटी के लिए। देखिए क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि जो आपका चक्रवृद्धि ब्याज है, कंपाउंड इंटरेस्ट टेन थाउजेंड पे आपको निकालना है दो साल के लिए, और वो क्या है ट्वेंटी फाइव परसेंट पर एनम। ठीक है, अब देखिए एक चीज ये ध्यान रखना कि जब भी कोई क्वेश्चन आपको आएगा एग्जाम में और उसमें अगर ये प्रोवाइडेड नहीं होगा आपको कि कंपाउंडिंग एनुअली है या नहीं है, तो ये नोट बना के आप लिख लीजिए कि जो डिफॉल्ट कंपाउंडिंग होती है, ये नोट में लिख लेना कि बाय डिफॉल्ट, मतलब अगर कुछ भी नहीं दिया हुआ है सो बाय डिफॉल्ट आपको क्या करना होता है, जो कंपाउंडिंग होती है वो उसको एनुअली मानना होता है। कंपाउंडिंग क्या मानोगे आप, एनुअल मानोगे। एक चीज ये ध्यान रखना, वार्षिक कंपाउंडिंग माननी है पहली चीज। दूसरा क्या है कि जैसे रेट परसेंटेज अगर लिखा हुआ है और मान लिया पर एनम नहीं लिखा हुआ है, रेट परसेंट लिखा हुआ है लेकिन पर एनम नहीं लिखा हुआ है, और ऑप्शंस ऐसे नहीं है कि data insufficient, can not be determined, तो वहां पर आपको रेट जो होता है ना, रेट को भी आपको क्या करना पड़ता है, पर एनम मानना होता है। अगर कुछ नहीं दिया होता है तो, अगर दिया होगा तब तो जो दिया है वो मानेंगे, अगर नहीं दिया है तो इन दोनों को आप ध्यान रखना कि कंपाउंडिंग को हमेशा एनुअल मानेंगे और रेट को परसेंटेज पर एनम मानेंगे अगर ऑप्शंस में can not be determined type का नहीं दिया हुआ। जब इस तरह का दिया होता है तब हम उसका फायदा उठा सकते हैं और बोल सकते हैं कि आपने बताया ही नहीं कि रेट पर एनम है, काइंड ऑफ दैट, राइट। अब देखिए जरा ध्यान से यहां पर कि ट्वेंटी फाइव परसेंट से सबसे पहली चीज जो आपको करनी है अपनी प्रैक्टिस में कि जब भी कोई CI का परसेंटेज दिखेगा आप कोशिश करो कि पहले नेट सीआई परसेंटेज के टर्म में निकालो, ठीक है। जैसे इस क्वेश्चन में अगर 25% आपको दिया है तो दो तीन तरीके हैं जो मैं आपको अभी दिखाऊंगा। एक तो ये कि 25 और 25 का नेट परसेंटेज क्या होगा, ये होगा आपका छप्पन दशमलव दो पांच परसेंट। क्या ये सभी को क्लियर है? ये 56.25% होगा नेट सीआई। दो तरीके हैं निकालने के, एक आप कहोगे मल्टीप्लाइंग फैक्टर से कर सकते हैं, 1.25, 1.25 का स्क्वायर, 1.25 का स्क्वायर जो होता है 1.5625% होता है, 56.25%। दूसरा तरीका आप ऐसे सोच सकते हो कि देखो ये तो परसेंटेज के टर्म में वैल्यू हो गई, राइट। दूसरा तरीका आप ऐसे सोचोगे, देखिए आप कहोगे इसके करस्पॉन्डिंग मल्टीप्लाइंग फैक्टर क्या होगा, फाइव बाई फोर होगा या नहीं होगा? 25% के करस्पॉन्डिंग मल्टीप्लाइंग फैक्टर होता है फाइव बाई फोर, यहां भी होता है फाइव बाई फोर। तो आप यहां पर ऐसे भी सोचोगे कि जो आपका अमाउंट होगा ये क्या होगा, प्रिंसिपल इंटू फाइव बाई फोर का होल स्क्वायर। फ्रैक्शन के टर्म में भी सोचना शुरू करो आप, इससे भी फायदा मिलेगा। तो ये वैल्यू आपकी हो गई इंटू पच्चीस बटे सोलह, ठीक है। अब क्या करना है, हम पी रखेंगे और पी रखे मेरा आंसर निकल आएगा, इस तरह से निकल आएगा। तो जब आपके पास तरह तरह की चीजें होंगी आपके पास तो आपको ये फायदा ही करेंगी, राइट। लेकिन जो सबसे सुटेबल मुझे लगता है वो ये लगता है कि इस पे थोड़ा सा काम जरूर करना चाहिए आपको, कि आप बोलो कि ये वैल्यू 10,000 है और मैं सीधा बढ़ने जा रहा हूं, ऐसे मैं सीधा ऐसे बढ़ूंगा, देखो ध्यान से कैसे बढ़ूंगा, मैं कहूंगा ये वैल्यू अगर 25% बढ़ी है तो 10,000 से प्लस वन बाई फोर हुई है तो प्लस वन बाई फोर इसका आप निकालोगे, या फिर आप सीधे 25% निकालो इसका, तो आप कहोगे देखो ये जो वैल्यू है अगर मैं इसका 25% निकालूंगा, 100 का 25% 25 होता है, यहाँ 2500 हो जाएगा। तो यहाँ आपने लिख दिया कि ये 2500 हो गया। अब अगर ये वैल्यू 2500 हो गई तो आपको ये चीज मैं पहले बता चुका हूं कि नेक्स्ट ईयर का जो सीआई होगा, नेक्स्ट ईयर का जो सीआई होगा वो 2500 में 25% ज्यादा होगा, होगा या नहीं होगा? 2500 में 25% ज्यादा होगा। तो आप कहोगे इसका 25% क्या होगा, इसका 25% अगर आप निकालते हो तो वो 625 होगा। तो ऐसे वैल्यू आ जाएगी 2500 और यहां पर आपकी वैल्यू आ गई 625, तो ये वैल्यू आपकी कितनी हो गई 5625। इस तरह से भी practice करिए। अभी इसमें बहुत सारी चीजें मैं आपको धीरे धीरे बताऊंगा। ये परसेंटेज अगर आपने सीधे कैलकुलेट कर लिया होता छप्पन दशमलव दो पांच परसेंट तो सीधा आंसर लग गया था कि नहीं, कि 5625 होगा, क्लियर। या फिर आप ऐसे कर लो कि पहले साल का सीआई 2500 है तो अगले साल का सीआई क्या होगा, 2500 प्लस 625 यानी 5625 हो गया। आगे देखिए एक बाइनोमियल का इस्तेमाल होता है सीआईएसआई में टू कैलकुलेट इंटरेस्ट सीआई, वो भी मैं बात करूंगा पर अभी नहीं। हाँ जी, आगे बढ़ते हैं, अभी बिल्कुल बेसिक तरीके से इसको क्लियर करो। यहां पर कह रहा है कि बताओ जो अमाउंट है 36,000 का, अगर उसको एनुअली कंपाउंडिंग की गई है और सिक्सटीन टू बाई थ्री परसेंट दिया हुआ है, यहां पर रेट परसेंट के आगे नहीं लिखा हुआ है कि एनुअल है या क्या है, तो इसको एनुअल ही मानेंगे, ठीक है। आप बताओ कि इसमें क्या वैल्यू होगी।
What will be the amount? देखिए अमाउंट का आंसर ऐसे नहीं होना चाहिए परसेंटेज में, ये तो कोई सवाल ही नहीं उठता कि ये आंसर होगा, बट एनीवेज इनकी भावनाएं समझ के आप अमाउंट निकाल लो, राइट। तो देखिए वैल्यू क्या होगी, 36,000 से आपको स्टार्ट करना है और आप जान सक्सेसिव का मसला है तो ये वैल्यू प्लस वन बाई सिक्स होगा, सिक्सटीन टू बाई थ्री को प्लस वन बाई सिक्स बोलते हैं, यहाँ आगे भी प्लस वन बाई सिक्स ही होगा, होगा या नहीं होगा? तो कई तरीके हैं, देखो एक तरीका आप ये कर सकते हो कि ये हो गया सेवन बाई सिक्स, ये भी हो गया सेवन बाई सिक्स, तो ये वैल्यू आपकी हो गई thirty six thousand into forty nine by thirty six, हुआ या नहीं हुआ? अगर हम मल्टीप्लाइंग फैक्टर यूज करेंगे तो ऐसे आ जाएगा, और ये 36 से 36 कैंसिल हो जाएगा तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी आपकी 49,000, राइट। एक तरीका ये हो गया। दूसरा तरीका आप ऐसे सोच सकते थे यहां पर इस क्वेश्चन में कि सीधे आप ऐसे इसको कैलकुलेट करते कि वन बाई सिक्स ऑफ 36,000 यानी पहले साल का इंटरेस्ट कितना हुआ, 6,000 हुआ। पहले साल का इंटरेस्ट अगर 6,000 हुआ तो अगले साल का इंटरेस्ट कितना होगा, आप कहोगे अगले साल का इंटरेस्ट होगा इसमें वन बाई सिक्स और, यानी 1,000 और, तो आप कहोगे ये वैल्यू हो जाएगी 7,000। टोटल इंटरेस्ट कितना हो गया 13,000, 36,000 में 13,000 अगर आप जोड़ते हो तो आपको वैल्यू कितनी मिल जाएगी 49,000। ठीक है, सभी को समझ में आ रहा है, कोई इसमें तकलीफ हो रही है? नहीं होनी चाहिए। अब देखिए यहां पर अगर आप नेट परसेंटेज निकालने जाओगे सीधे कि नेट कंपाउंड इंटरेस्ट का परसेंटेज क्या है, वो थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग आपके लिए हो जाएगा। क्यों? क्योंकि फ्रैक्शन में परसेंटेज वैल्यू है सिक्सटीन टू बाई थ्री, तो it will be difficult for you to find net percentage, थोड़ा टाइम टेकिंग होगा। इसलिए हम परसेंटेज की जो भी नॉलेज है, फ्रैक्शंस की, सब कुछ यूज करेंगे। Whatever is needed we will use it, right? Clear और नॉट? समझ में आ रहा है सभी को? हाँ जी, आगे बढ़िए। देखिए ये सवाल आपके सामने है कि प्रिंसिपल आपको दिया हुआ है 8,000 और रेट आपको दिया है 8%। जब भी रेट के आगे सिर्फ लिखा हुआ है 8% और कुछ भी नहीं दिया हुआ है, हम क्या मानेंगे कि ये पर एनम इंटरेस्ट रेट है। और दूसरा क्या दिया हुआ है आपको, राइट, कह रहा है टाइम आपका 2 साल है, तो बताना है कि इन सीआई और SI में अंतर क्या होगा। तो देखो सीआई और SI का अंतर 2 साल का अगर आपसे पूछ रहा है तो क्या आप सभी को ये बात समझ में आ रही है कि सीआई माइनस SI ये 2 इयर्स या 2 साइकिल, यहाँ एक ही बात है। एनुअल कंपाउंडिंग के केस में 2 years is nothing but 2 cycle. तो ये वैल्यू आपको पता है क्या होती है, ये वैल्यू आपकी होती है R square by hundred in terms of percentage. अब आर की वैल्यू कितनी दी है 8%, तो ये आपका आ जाएगा 0.64%। आएगा या नहीं आएगा? आपको क्या करना है, आपको निकालना है 0.64% किसका, 0.64% आपको निकालना होगा प्रिंसिपल का, जो कि है आपका 8000, है या नहीं है? अब ध्यान से देखो कि ये परसेंटेज क्या करेगा, इस 2 जीरोस को गायब करेगा। जब भी परसेंटेज हटाओगे तो प्रोडक्ट में 2 जीरोस गायब हो जाते हैं। और देखो चौंसठ इंटू अस्सी अगर आप निकालते हो तो चौंसठ इंटू आठ आपका 512 होता, तो ये बना 5120 एक्चुअली, क्योंकि ये अल्टीमेट जो वैल्यू है ये 8 का क्यूब बनती है, 5120 बना, और 2 डेसिमल लगाना है आपको तो ऐसे हो जाएगा 51.20 रुपीज। क्लियर है? सिंपल है। मैंने क्या किया, मैंने सिंपल से कहा कि सी आई माइनस एस आई 2 साल यानी 2 साइकिल वाला केस है, आर स्क्वायर बाई हंड्रेड होता है, जहां आर क्या है, रेट इंटरेस्ट उस साइकिल का होता है, और उस तरीके से आप सॉल्व कर लो, आपको वैल्यू मिल जाएगी 51.2, नॉट 512। ये गलती और मिस्टेक मत करना। अब देखो एग्जाम में एक चीज बताएं कि डेसिमल सबसे ज्यादा परेशान करते हैं। मैं आपको एक बात बोलने जा रहा हूं जिससे आपको डेसिमल कभी परेशान नहीं कर पाएगा, ये ध्यान रखना, कभी परेशान नहीं कर सकता। कैसे? ये एटीट्यूड अपने अंदर लेके आओ। ये सवाल आसान है बट इसके थ्रू मैं आपको एटीट्यूड सिखाऊंगा। एक बात मुझे बताओ कि अगर मेरे पास 8000 है तो इस 8000 का 1% क्या होता है? क्या ये 80 रुपीज होता है या नहीं होता है? होता है या नहीं होता है? यस, ये क्लियर हो गया। तो 1% अगर 80 रुपीज होता है तो आपका 0.64% अगर आप निकालोगे तो क्या ये क्लियर है कि ये लेस देन 80 रुपीज होगा? होगा या नहीं होगा? लेस देन 80 रुपीज होगा और इसी ऑर्डर में होगा। इसी ऑर्डर में इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि ये क्लियर है कि 1% अगर 80 है तो 0.64 80 से थोड़ा सा कम होगा, राइट। नाउ अब आप डेसिमल भूल जाओ, यहां पर आप डेसिमल भूल जाओ, आप सिर्फ प्रोडक्ट्स पे ध्यान रखो कि ये 64 है और ये 8 है, तो इसका प्रोडक्ट मुझे 512 देगा, 512 देगा। अब डेसिमल कहां लगाना है? डेसिमल मुझे कहां लगाना है बताओ? क्या मैं यहां डेसिमल लगाऊंगा? नहीं, यहां डेसिमल इसलिए नहीं लगाऊंगा क्योंकि ये तो बहुत कम हो जाएगा 80 से। फिर मैं कहूंगा कि क्या मैं डेसिमल नहीं लगाऊंगा? ऐसा भी नहीं हो सकता, मुझे सौ, अ, अस्सी से कम लाना है, तो ये क्लियर हो जाता है कि डेसिमल यहां लगेगा। मैं जब भी कैलकुलेशन करता हूं, मैं आपको बता रहा हूं मैक्सिमम टाइम मैं ये ध्यान नहीं रखता हूं कि डेसिमल कहां है या कहां लगाना है। मैं सिर्फ एक काम ये करता हूं कि मैं ये पता लगा लेता हूं कि ये वैल्यू किसके आसपास आने वाली है, 2 डिजिट में आने वाली है, 3 डिजिट में आने वाली है, 1 डिजिट में आने वाली है। जैसे यहां 1% से ये क्लियर है कि वैल्यू जो है 2 डिजिट में ही आएगी, तो फिर आप सिर्फ प्रोडक्ट देखो कि नंबर क्या आएंगे, डेसिमल हम उसके हिसाब से फिट कर लेंगे अपना। हाँ जी, क्लियर है। अब देखिए एसएससी में कई सवाल ऐसे भी आते हैं कई बार कि वो डेटा चारों ऑप्शन में सिमिलर होता है, केवल डेसिमल इधर उधर लेफ्ट राइट होता है, वहां पर ये सब चीजें बहुत काम आएंगी आपको। तो इस तरह से सोचना शुरू करिए ताकि आपको तकलीफ ना हो। ये सवाल देखो, यहां पर देखो क्या कह रहा है आपसे कि सिंपल सा क्वेश्चन है कि आपको रेट दिया है 4% का, टाइम दिया है आपको 1 साल 3 महीना। अभी देखिए ये सवाल मैं इसलिए रोकूंगा, यहां पर इसलिए रोकूंगा क्योंकि इसकी थियरी भी आपको पढ़ाना बाकी है कि जो टाइम पीरियड आपको दिया है वो दिया है 1 साल 3 महीना, यानी टाइम जो है फ्रैक्शन में है, फ्रैक्शन टाइम की थियरी आपको अभी करानी है, तो इसलिए ये क्वेश्चन अभी आप अवॉइड करना, ये आपको कराऊंगा मैं बाद में जब थियरी इसकी होगी पहले, वरना आपको क्लियर नहीं होगा। ये, ये भी सवाल उसी का है, तो इसको अभी मैं ड्रॉप करूंगा। हम लोग क्या करेंगे, हाँ अब जैसे ये कंपाउंड इंटरेस्ट का क्वेश्चन है, इसमें भी जो टाइम है आपका वो फ्रैक्शन में है, इसकी थियरी आपकी अलग होनी है, राइट, इसकी थियरी आपकी अलग होनी है, तो इसको अभी छोड़ेंगे, जो स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है अभी उन्हीं की बात करेंगे। जैसे देखो ये क्वेश्चन आपका है कि कह रहा है रेट आपका 1% है, 2% है, 3 जो आपका 3% है, ये 3 रेट आपको दिए हैं और 3 साल का मामला है, और कह रहा है आपसे कि CI और SI में अंतर बता दो। ठीक है, ध्यान से देखना कि CI और SI में अंतर निकालना है। देखो ये केस क्या है, ये केस भी डिफरेंट है। अभी हमने जो बात करी है CI SI में अंतर की, ये केस का इंट्रोडक्शन है। मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं कि क्या-क्या थियरी हम आगे करने वाले हैं।
जो CISI का अंतर भी हमने देखा है केवल दो साल का देखा है, वो भी, भी तीन साल का भी आपको कराना है, ठीक है। और इवन उसके हायर ऑर्डर का आप कैसे लिख सकते हो, चार साल, पांच साल, छह साल भी लिखना है तो कैसे लिखोगे। साथ ही साथ आपको ये कराना है कि जो भी ये वैल्यूज हैं, जैसे यहां पर आपको दिया rate percentage are different, they are not same, और तीन साल का अंतर पूछ लिया तो क्या कोई गुनाह हो गया, क्या आप ये कर पाओगे या नहीं कर पाओगे, ये सारी चीजें भी मुझे थ्योरी में करानी है, ठीक है। तो अभी ये आपका जो थ्योरी पार्ट है ये मुझे कवर करना है, प्लस एक मिनट मैं जरा देखता हूं SI के कुछ क्वेश्चंस हैं जो आपको कराने हैं अभी, सिंपल, राइट। जैसे ये सवाल है, ये करिए, ओके ऑलराइट, हम्म, ये देखिए, ये क्वेश्चन करिए। देखिए इस क्वेश्चन में आपको क्या दिया हुआ है कि एक, एक मनी है, सम ऑफ मनी है, वो 4840 हो जाती है दो साल में और 5324 हो जाती है तीन साल में, कंपाउंड इंटरेस्ट पे और एनुअल कंपाउंडिंग है। आपको रेट इंटरेस्ट बताना है पर एनम क्या होगा, जल्दी बताओ रेट इंटरेस्ट पर एनम क्या होगा। देखो क्या दिया हुआ है, पहले तो आपको दिया है कि दो साल के बाद ये अमाउंट आपका 4840 हो जाता है और तीन साल के बाद यही अमाउंट आपका 5324 हो जाता है। ये आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है। ये दो साल के बाद की कहानी है, तीन साल के बाद की कहानी है। आपसे पूछ रहा है कि रेट इंटरेस्ट पर एनम क्या है। सो, आपसे एक छोटा सा मेरा सवाल है कि कंपाउंड इंटरेस्ट में जो भी वैल्यू होती है, अमाउंट होता है, वो अगले साल क्या होता है, आर परसेंट ज्यादा हो जाता है, जहां आर क्या होता है, रेट परसेंटेज होता है, होता है या नहीं होता है, right, that is what you all know. Okay, अब देखो यहां पर क्या करना है आपको, आपको बस ये देखना है कि ये जो वैल्यू है, ये जो वैल्यू है और इन दोनों में कितना अंतर है, इन दोनों में कितना अंतर है, जरा कैलकुलेट करके बताइए, राइट। ओके, अगर हम इसमें 484 लेट से जोड़ते हैं तो क्या आपको 5324 मिलेगा? यस, अगर 5324 मिलेगा तो आपको क्लियरली क्या मालूम चल गया कि रेट परसेंटेज कितना है, 10% का है। देखो एग्जैक्टली एग्जाम में ये सवाल नहीं आएगा because that becomes very easy question, लेकिन एग्जाम में this can be part of the question. एक बड़ा सा सवाल है, उसमें एक छोटा सा पार्ट ये है कि आपको रेट परसेंट पहले निकालना है, इसलिए इनमें रिएक्शंस आपके तेज होने चाहिए। इन दोनों का आप अंतर निकालो, अंतर मिलेगा 484, 484 इसका क्या है, 10% है। CI के केस में आपको सीधा मिल गया कि रेट परसेंटेज 10% है। तो अभी मैं आपकी बस थोड़ी सी practice करवा रहा हूं कि थोड़ी सी क्लैरिटी आपको हो जाए। ये सवाल देखना जरा, आपसे क्या कह रहा है कि जो कंपाउंड इंटरेस्ट है एक सम पे दो साल 4% पर एनम से वो आपको दिया है 102, और जो सिंपल इंटरेस्ट है सेम रेट ऑफ इंटरेस्ट से दो साल में कितना होगा, जल्दी बताओ सिंपल इंटरेस्ट कितना होगा। ओके, दो साल का आपका दिया हुआ है कि जो कंपाउंड इंटरेस्ट है 4% पर एनम से वो आपका 102 है, और जो सिंपल इंटरेस्ट है वो कितना होगा। Quickly, don't take that much time, right? This question does not deserve that much time.
ओके, कुछ लोग कह रहे हैं हंड्रेड है, कुछ लोग कह रहे हैं हंड्रेड है, हंड्रेड है, हंड्रेड है, हंड्रेड, राइट। अब देखो हंड्रेड जो ऑप्शन है, गिवन ऑप्शन, पहली तो अप्रोच मुझे ये डेवलप करनी है कि आपकी अंडरस्टैंडिंग का इस्तेमाल कैसे करोगे आप। एक बात आपसे एक बहुत छोटी सी मैं पूछना चाह रहा हूं कि सीआई और एसआई जो होते हैं आसपास ही होते हैं, लेकिन सीआई एसआई से हमेशा ज्यादा होता है, राइट। ये मैं आपको पढ़ा चुका हूं। क्या ये आंसर हो सकता है एसआई का? नहीं। अगर आप मुझसे सिंपल इंटरेस्ट पूछ रहे हो ना, उतने ही ड्यूरेशन का, वो सीआई से क्या होगा? कम होगा। अगर वो सीआई से कम होगा तो 102 से कम होगा। दो ऑप्शन मैंने काट दिए। 102 से कम होगा तो कितना कम होगा? डू यू थिंक कि ये 102 से कम होके 50 हो जाएगा, लेस देन हाफ? नहीं, आसपास होता है, थोड़ा सा कम होता है। D option is the only option that can be correct. This is pure logic, मैंने कुछ भी नहीं किया, अभी सॉल्व भी नहीं किया, सिर्फ ये जानना कि सीआई एसआई से ज्यादा होता है, एसआई आसपास ही होता है। यू कैन मार्क, क्योंकि जो वैल्यू दी हुई है आपको 102, 102 से 50 अगर आप आ गए तो it is less than 50%, that is not gonna happen because rate percent is very small, 4%। Anyways let's calculate it. आपको पता है एनुअल कंपाउंडिंग दो साल 4%, आपको पता है कि ये जो अंतर होगा ये कितना होगा, 0.16% का होगा, होगा या नहीं होगा? क्लियर? अगर मैं परसेंटेज में अंतर की बात करूं तो इतना अंतर होगा प्रिंसिपल का, बट क्या यहां प्रिंसिपल मालूम है? नहीं। तो क्या प्रिंसिपल निकालने की जरूरत है? नहीं। देखो ध्यान से क्या करोगे आप, आप कहोगे अगर मुझे सीआई पता है दो साल का, ध्यान से देखना, सीआई अगर पता है मुझे दो साल का, तो मुझे यह भी पता है कि सीआई जो फर्स्ट ईयर का होता है और जो सीआई सेकेंड ईयर का होता है, इन दोनों में क्या अंतर होगा? 4% का अंतर होगा या नहीं होगा, जरा बताओ। यस, ये लॉजिक मुझे पहले से ही क्लियर है कि पहले साल का सीआई और दूसरे साल का सीआई जो है, इसका जो अंतर है ये 4% का होना चाहिए। अब मैं कहूंगा 102 को दो टुकड़ों में ऐसे ब्रेक करने की कोशिश करो कि अंतर 4% का हो। तो आप सीधे ये कॉम्बिनेशन देख सकते हो कि 50 यहां ले लो और 52 यहां ले लो, तो ये जो वैल्यू है ये टोटल आपको 102 दे रही है, और ये वैल्यू कितनी है आपका, change of 2 over 50 is nothing but 4%, जो कि रेट परसेंट है। मिल गया कि नहीं? कि पहले साल का आपका सीआई 50 है और सीआई दूसरे साल का कितना है, 52 है। फिर मैं आपसे एक छोटा सा सवाल पूछने जा रहा हूं, फिर मैं छोटा सा सवाल पूछने जा रहा हूं कि अगर पहले साल का सीआई मेरा 50 है तो क्या पहले साल का एसआई भी 50 होगा? फर्स्ट साइकिल में सीआई और एसआई में कोई अंतर नहीं होता है, तो 50 अगर पहले साल का सीआई है तो यही पहले साल का एसआई है या नहीं है? तो क्या ये वैल्यू 100 हो जाएगी? क्या ये वैल्यू 100 हो जाएगी? बोलो यस, क्लियर है? अब कई लोगों को ये लग रहा होगा कि ये तो हिट एंड ट्रायल मार दिया आपने, हिट एंड ट्रायल कर दिया, ऐसा समझ में नहीं आया। ऐसा बोल के तो दिखाओ, मेरे पास बहुत तरीके हैं तुम्हें समझाने के, राइट? तो जिन लोगों को लग रहा है हिट एंड ट्रायल है, मैं चाह रहा हूं तुम हिट एंड ट्रायल करो, इसमें कोई कमाल नहीं है भैया। 100 अगर 104 होता है ना तो 4% होता है, तो 50 52 हो गया, सम 102, ऐसे ही सवाल बनाया इन्होंने। एनीवेज, जिन्हें हिट एंड ट्रायल लग रहा है उनके लिए कुछ बता रहा हूं। देखो ध्यान से, आपको ये पता है कि यहां जो सीआई होगा, यहां जो सीआई होगा पहले साल और जो सीआई होगा यहां दूसरे साल, इनमें 4% का अंतर होगा या नहीं होगा? देखो जब भी 4% यहां पर आपको दिया है तो 4 परसेंटेज आपका होता है 1/25 के बराबर।
तो अगर आप इसको 25 मानते हो, अगर आप इसको 25 मानते हो तो क्या ये आपका 26 हो जाएगा? यस, चार परसेंट बढ़ाने पे 25 26 हो जाएगा। यानी जो टोटल सीआई है छप्पन, छब्बीस और इक्यावन पार्ट के बराबर है, ये किसके बराबर क्वेश्चन में दिया हुआ है? 102 के बराबर दिया हुआ है। यानी आपको यहां पर मल्टीप्लाइंग फैक्टर मिल गया, कितना? मल्टीप्लायर बोलते हैं रेशियो के हिसाब से। हमने निकाला रेशियो 25 और 26, रेशियो क्लियर है। फिर मैंने आपको यही बोला कि आपका टोटल क्वेश्चन में दिया हुआ है कि इक्यावन पार्ट 102 के बराबर है, लिखा कि नहीं? यस। अब मैं आपसे ये बोल रहा हूं कि यहां से मल्टीप्लायर कितना आ गया? दो, हर जगह दो से मल्टीप्लाई करना है। पहले साल का सीआई अगर 25 है तो पहले साल का एसआई भी 25 होगा, यानी एसआई 25 हो गया तो टोटल एसआई कितना हो गया? 25 दूना 50, 50 हुआ, लेकिन दो मल्टीप्लायर भी है, दो से मल्टीप्लाई कर दो कितना आ गया? 100। ठीक है, तो you can find it in many ways, you can find it through ratio, you can find through direct percentage, that's not difficult. Even this will also help out at many times. कैसे हेल्प करेगा? हमें पता है कि इन दोनों का अंतर है 0.16% ऑफ प्रिंसिपल, राइट? तो if principal would have been known it would have been easier to find out, कोई चैलेंज नहीं है, we can figure it out. Anyways चलें, ठीक है। तो आपको बस ये दिमाग से निकाल देना है कि सीआई लगाना है तो कोई फॉर्मूला चाहिए, नहीं, सीआई मतलब परसेंटेज, ठीक है, तो परसेंटेज से लगाएंगे। अब देखो ये सवाल, यहां पर क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि at what percent per annum three thousand three double nine three हो जाएगा तीन साल में, अगर इंटरेस्ट जो है एनुअली कंपाउंडिंग की जा रही है तो। आपको पता है कि यहां पर मल्टीप्लाइंग फैक्टर वाला केस है, right? You have given options, you can check options also. ये ऑप्शन चेक करने का मन नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। आपको ये मालूम है कि अगर तीन बार ऐसा हुआ है, ये 3000 की जो वैल्यू है, 3000 की जो वैल्यू है, ये एक दो तीन बार बढ़ के थ्री डबल नाइन थ्री हुई है, हुई है या नहीं हुई है, राइट? तो आपको पता है कि अगर किसी भी स्टेप पे मल्टीप्लाइंग फैक्टर को मैं बोल दूं एम एफ या एम, लेट से एम बोल देता हूं, हर स्टेप में मल्टीप्लाइंग फैक्टर उतना ही होगा। भाई अगर आर परसेंट यहां बढ़ा, आर परसेंट यहां बढ़ा, आर परसेंट यहां बढ़ा, तो सबका मल्टीप्लाइंग फैक्टर सेम होगा। तो ये जो प्रोसेस है इसमें आप कहोगे सिंपली कि एम क्यूब जो होगा वो final value upon initial value के बराबर होगा। मल्टीप्लाइंग फैक्टर्स का जो प्रोडक्ट होता है वो final value upon initial value के बराबर होता है। आप क्या करोगे, इसको डिवाइड करोगे। अगर आप इसको डिवाइड करोगे तो आपको वैल्यू देगा ये 1.331। तो अगर m की वैल्यू मैं आपसे पूछूं क्या है तो आप कहोगे इसका क्यूब रूट, इसका क्यूब रूट होता है 1.1, और अगर ये 1.1 है तो मल्टीप्लाइंग फैक्टर जब भी 1.1 होता है तो ये 10% का इंक्रीज होता है। ठीक है, क्लियर है कि नहीं है? क्लियर है या नहीं है? Okay, that is what we can solve it. हाँ जी, तो देखो रटो मत कुछ सवाल जिन्होंने रट लिया है, क्यों अपने आप को इतना बोझा दे रहे हो। इसको आप ऐसे भी कर सकते थे कि इस पूरी वैल्यू को सीधे 3 से डिवाइड कर देते तो ये बन जाता 1000 और ये वैल्यू आपकी कितनी बन जाती, 1331। थाउजेंड अगर 1331 होता है तो ये 33.1% का इंक्रीज है नेट। ये कब होता है, जब 10% तीन बार हो तो। Clear, you can see like this, percentage change देख लो आप सीधा, और उससे आपको पता है कि 10% नेट होता है तो ऐसा होता है, और आसानी से आंसर आ जाएगा आपका 10% बिना किसी समस्या के आसानी से आप इसको निकाल सकते हो। क्लियर है सभी को? किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए यहां पर, अगर हो रही है तो बता दो। हाँ जी, आगे बढ़े। ये सवाल देखो, देखो ये सवाल क्या कह रहा है आपसे कि कंपाउंड इंटरेस्ट दस हजार रुपए पे आपको निकालना है दो साल में, रेट है आपका चार परसेंट पर एनम और इंटरेस्ट क्या किया गया है, कंपाउंडिंग की गई है हाफ ईयरली। ये देखिए इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। क्यों इंटरेस्टिंग है? क्योंकि अभी आपको कंपाउंड इंटरेस्ट निकालना है, राइट, और कंपाउंड इंटरेस्ट में अभी इंटरेस्ट आपको दिया है फोर परसेंट पर एनम, राइट। तो आपका अगर इंटरेस्ट मैं पूछूं कि भाई सेमी एनुअली क्या होगा, तो दैट इज टू परसेंट। अब देखो यहां पर हाफ ईयरली में आपके दो साल में कितनी साइकिल बनेगी, एक दो तीन चार साइकिल्स बनेंगे, बनेंगे या नहीं बनेंगे? You will get one two three four cycles. और इस फोर साइकिल में जो आपका इंटरेस्ट रेट होने वाला है वो होने वाला है दो परसेंटेज होने वाला है या नहीं? It is going to be simply two percentage. अब आपको यहां पर निकालना है कंपाउंड इंटरेस्ट। बताओ जरा कंपाउंड इंटरेस्ट क्या होगा, कैलकुलेट करो। आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम भी महसूस होगी यहां पर, क्योंकि जो परसेंटेज की वैल्यू है that is simply given to be two percent, छोटा सा परसेंटेज है। अब यहां कंपाउंड इंटरेस्ट निकालने में प्रॉब्लम आएगी। इसके लिए मैं एक अलग अप्रोच बताऊंगा आपको, बट अभी मैं उस अप्रोच में इसलिए नहीं लेने जा, ले जा रहा हूं आपको क्योंकि फिर आप वही करने लगोगे। मैं चाहता हूं पहले आप अभी ये करो, थोड़ा सा आदत पड़े आपके। हाँ जी, तो देखो जरा क्विकली बताओ कुछ, कितने लोगों का आंसर आ गया। देखो पहली बात तो आपको एक चीज बहुत इत्मीनान से देखनी है कि ये आंसर नहीं है। क्यों नहीं है ये आंसर, क्यों नहीं है ये आंसर? इसलिए नहीं है बिकॉज अगर मैं सिंपल इंटरेस्ट भी मान के चलता तो ये टोटल आठ परसेंट बनता, आठ परसेंट बनता या नहीं बनता? तो अगर मैं मेरा ये वैल्यू आठ परसेंट बनेगा, आठ परसेंट बनेगा, सो एट परसेंटेज अगर मैं निकालता हूं दस हजार का तो कितना होगा, आठ सौ होगा। अब CI अगर SI से ज्यादा होता है तो आंसर आठ सौ से ज्यादा होगा। This can not be correct, this can not be correct, ये तो आप कम से कम बोल सकते हो। क्लियर है नहीं? Is it clear to everyone कि this I can clearly see safely से विदाउट एनी प्रॉब्लम? अब देखो इसमें कई तरीके हैं इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को सॉल्व करने के। एक तरीका तो आप देखो ऐसे यूज करोगे, आप कहोगे सिंपली कि पहले साल तो मुझे पता है दो सौ होगा, होगा या नहीं होगा? फर्स्ट ईयर में दो सौ होगा, ठीक है। दस हजार है, दस हजार का मैं एक परसेंट निकालूंगा तो सौ, तो दो परसेंट कितना हो गया दो सौ। अगले साल क्या होगा, इससे भी दो सौ ज्यादा होगा, दो परसेंट ज्यादा होगा। इसका दो परसेंट अगर आप निकालते हो तो इसका दो परसेंट होगा चार, तो ये वैल्यू कितनी आ गई आपकी दो सौ चार। आई या नहीं आई? Tell me, is it two zero four और नॉट? यस। फिर आप कहोगे मैं इसके अगले साल जाऊंगा, इसका दो परसेंट निकालूंगा, इसका दो परसेंट आपका आएगा फोर पॉइंट जीरो एट, राइट। इसका डबल करके कुछ नहीं करना है, ऐसे करोगे तो ये वैल्यू आपकी हो गई 208.08। देखिए मैं अभी आपको कोई शॉर्टकट इसमें जो भी और ऑब्जर्वेशन है वो जानबूझ के नहीं बता रहा हूं, क्योंकि मैं चाहता हूं पहले आप ऐसे करो, फिर आप इसका 2% निकालोगे तो देखो 808 का डबल हो जाएगा 1616, तो ये हो गया आपका वैल्यू 416 16। ऐसे हुआ कि नहीं हुआ? अब आप खुद देखो कि इसको अगर आप जोड़ते हो यहां पर तो ये वैल्यू हो गई 212.24। आगे भी है डॉट डॉट, उसको छोड़ दो क्योंकि दो डिजिट ही मुझे चाहिए। अब आप इस क्वेश्चन को ध्यान से देखोगे तो ये तो 24 और 8 32 बना रहा है यहाँ पर, तो यही ऑप्शन होगा क्योंकि 32 यहाँ आ रहा है। बाकी भी चेक करना है तो कर लो, 12 8 20 और 4 24, तो ये क्या बना आपका 824.32। एक्चुअली इसी ऑब्जर्वेशन से एक यूजफुल तरीका निकलता है कि आप CI को सीधा भी लिख सकते हो आसानी से, पर वो मैं अभी नहीं बताऊंगा, मैं बस जानबूझ के हिंट छोड़ रहा हूं कि खुद कोशिश करो पता करने की, वरना मैं बता दूंगा, कल की क्लास में बताऊंगा। <clears throat> अभी मैं चाहता हूं आप इसको सक्सेसिव फैशन में इस तरह से करना सीखें, that's very important in many of the questions I tell you. तो ये मैं चाह रहा हूं कि आप इसको ऐसे ऐसे करो, है ना। क्लियर हो गया सभी को? कोई तकलीफ हो रही है किसी को? हो रही है तो बता दो। ओके, नहीं हो रही है ना, ठीक है, आसान है, कोई मुश्किल नहीं है इसमें, राइट। देखो अभी एक सवाल ये आपसे कह रहा है कि एक सम है जो 1352 हो जाता है दो साल में 4% पर एनम कंपाउंड इंटरेस्ट से, तो बताना है वो सम कितना है। जरा सोच के बताओ। 4% पर एनम है और आपने क्या लिया है, कंपाउंड इंटरेस्ट लिया है, दो साल का मसला है और वैल्यू कितनी हो जा रही है, 1352 हो रही है, दो साल में 1352 हो रही है। आपको ये बताना है कि यहां पर जो आपका कंपाउंड सॉरी सम है, प्रिंसिपल है, वो कितना है। ये 4% है, दो बार लिया गया है। कैसे करोगे इस सवाल को? ओके, देखो बहुत आसान सा सवाल है। जब भी देखो परसेंटेज में आपको वैल्यूज इस तरह से प्रोवाइडेड हो, जब भी आपको परसेंटेज में वैल्यू दी हो तो आप कैसे करोगे? आप सिंपल सी एक बात बोलोगे, परसेंटेज में वैल्यू अगर आपको प्रोवाइडेड है तो आप कैसे करोगे? आप सिंपल सोचना कि प्लस वन बाई पच्चीस है या नहीं है, ये ये वैल्यू आपकी प्लस वन बाई पच्चीस है या नहीं है? यस। सो अगर ये वैल्यू मैंने 25 ली, लेट्स से मैंने इस वैल्यू को लिया 25, ध्यान से देखना, इसको मैंने अगर 25 लिया होता तो मुझे एक बार के बाद ये 26 मिलता। That is the question, clear? आप ऐसे कह सकते हो कि मैं प्रिंसिपल लिखता हूं इनटू मल्टीप्लाइंग फैक्टर क्या होगा, छब्बीस बटे पच्चीस होगा, छब्बीस बटे पच्चीस इंटू छब्बीस बटे पच्चीस, चार परसेंट अगर आपने दो बार बढ़ाया तो आपको ये मिलेगा तेरह सौ बावन। मिलेगा या नहीं मिलेगा? That is what you will get. Clear? मिलेगा या नहीं मिलेगा? अब आपको क्या करना है, आपको सिंपली इसको सॉल्व करना है कि पी की वैल्यू क्या होगी। 26 का स्क्वायर क्या होता है, 26 का स्क्वायर कितना होता है, 676। 676 का डबल क्या है ये नंबर, देखो जरा, क्या ये नंबर उसका डबल है, तेरह सौ बावन, तेरह सौ बावन, यस।
तो तेरह सौ बावन जो है वो सिक्स सेवेंटी सिक्स का डबल है, है ना। देखो ध्यान से, ये वैल्यू आपकी हो गई तेरह सौ बावन। तो आप कहोगे छब्बीस छब्बीस से काटेंगे तो ये वैल्यू दो मिलेगी। तो प्रिंसिपल आपका कितना आ रहा है, बारह सौ पचास आ रहा है कि नहीं? क्या ये वैल्यू बारह सौ पचास आ रही है? यस, है ना। सिंपली वेरी इजी क्वेश्चन। आपको देखिए करना क्या है कि जब भी परसेंटेज में वैल्यू दी है आपको बस परसेंटेज ध्यान करना है कि हम इसका मल्टीप्लाइंग फैक्टर यूज करें वन पॉइंट जीरो सिक्स या हम वन पॉइंट जीरो फोर या फिर हम फ्रैक्शन में लें। डेफिनेटली फ्रैक्शन में लेने का यहां पर फायदा है आपको, ठीक है। अब देखिए एक तरीका आप ऐसे भी सोच सकते थे जो बहुत आसान है, चार परसेंट क्योंकि बहुत बार बार एग्जाम में आता है तो आप इसको ऐसे सोच सकते हो कि देखो चार परसेंट से अगर दो बार बढ़ाते हो तो क्या होगा। अगर आपने यहां पर, क्योंकि आपको पता है डिनोमिनेटर में पच्चीस है, यहां पर अगर आपने वैल्यू छह सौ पच्चीस ली और आपने यहां एक बटा पच्चीस किया और यहां एक बटा पच्चीस किया, देखो ध्यान से क्या मिलने वाला है। आपने कहा एक बटा पच्चीस यहां करेंगे तो ये वैल्यू आपकी हो जाएगी छह सौ पचास, होगा या नहीं होगा? होगा या नहीं होगा? और फिर यहां जब एक बटा पच्चीस आप इसका निकालोगे तो ये वैल्यू आपको देगा छब्बीस, ये वैल्यू आपकी हो जाएगी छह सौ छिहत्तर। तो जब वन बाई फोर आप दो बार करते हो तो कुछ ऐसा होता है कि जो आपका सिक्स ट्वेंटी फाइव है, जो कि ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर है, ये यहाँ पर ट्वेंटी सिक्स के स्क्वायर में कन्वर्ट हो जाता है अगर आपने दो बार plus four percent plus four percent किया तो। ये सवाल वहीं से बना हुआ है। इसका डबल कर दिया इन्होंने डेटा में, बारह सौ पचास हो गया, क्वेश्चन बनाने के लिए इसका डबल कर दिया, ये तेरह सौ बावन हो गया, और आपको सवाल बना दिया कि ये वैल्यू इतनी है और ये परसेंटेज चेंज आपका फोर परसेंटेज है दो बार, आप बताओ ये कितना है। सवाल ऐसे बनते हैं, मैं आपको समझा रहा हूं, right. You can quickly understand कि what and how it is happening. Now एक बात आप मुझे ये बताओ कि इसी तरह से घर जाके क्या आप फाइव परसेंट के बारे में थोड़ा सोचोगे? जरूर सोचना कि पांच परसेंट अगर मैं दो बार लेता हूं तो क्या होगा। आप कहोगे अगर पांच परसेंट ले रहे हो तो आप बात करो एक बटा बीस की, कर रहे हो या नहीं कर रहे हो? आप एक बटा बीस की बात कर रहे हो, एक बटा बीस की बात करो तो ये हो गया इक्कीस बटा बीस, यहां भी क्या हो गया आपका इक्कीस बटा बीस। तो अगर यहां कोई वैल्यू चार सौ है लेट से, तो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी चार सौ इकतालीस, राइट। अब क्वेश्चन एग्जाम में कैसे बन सकता है कि इसको फोर टाइम्स करेगा सोलह सौ बनेगा, इसको फोर टाइम्स कर लेगा, राइट। यहाँ डे-, डेटा दे देगा आपको कि भैया ये आपका अमाउंट है, पांच परसेंट का इंटरेस्ट है, दो बार, बताओ प्रिंसिपल कितना है। ऐसे सवाल बनते हैं, ऑलराइट, ऐसे क्वेश्चंस बनते हैं। तो आप एग्जामिनर के माइंडसेट से खुद सोच सकते हो कि what and how he creates the question, then there will be no problem, you can easily think about it. चलो सवाल देखो, कह रहे एक सर्टेन सम है मनी, वो कंपाउंड इंटरेस्ट पे कह रहा है आपको दो साल में इतना है, और जो सिंपल इंटरेस्ट है उसी पीरियड का वो भी दिया है, रेट परसेंटेज बताना है, ठीक है। ये छोटे छोटे क्वेश्चन हैं पर आपके रिएक्शंस यहाँ बेहतर होने चाहिए। देखो आपसे क्या बोल रहा है कि CI जो है आपका दो साल का वो आपको दिया हुआ है दो सौ बयासी दशमलव एक पांच, और जो आपको SI दिया हुआ है दो साल का वो दिया हुआ है दो सौ सत्तर। आपसे क्या पूछ रहा है कि आर कितना है पर एनम, रेट परसेंटेज आपको कैलकुलेट करना है। जरा क्विकली करके बताओ, है ना, क्विकली बताओ इसका।
What is the answer for this question and how will you proceed? How will you proceed? Alright, कुछ लोग कह रहे हैं 9% is the answer. Okay, 9% is the answer. देखो पहली बात तो आपको ये समझना है कि आप एक बात बताओ मुझे कि अगर मैं CI को ऐसे लिख लूं कि फर्स्ट ईयर में कितना है और CI सेकेंड ईयर में कितना है, अगर मैं ऐसा लिख लूं तो क्या इसका जो चेंज होता है वही रेट परसेंट होता है? ये फंडामेंटल मैं आपको कल पढ़ा चुका हूं। Yes, that is what the rate percent is. Clear और not? That is what the rate percent is. अब आप कहोगे कि आपका फोकस ये होना चाहिए कि इसको मैं कैसे ब्रेक करूं, इसको मैं कैसे ब्रेक करूं पहले साल और दूसरे साल में। तो कैसे ब्रेक करोगे? आपको पता है SI हर साल सेम रहता है, तो अगर 270, 270 अगर आपका SI है दो साल का, तो मैं आपसे एक छोटा सा सवाल पूछूंगा कि पहले साल का CI कितना होगा? आप कहोगे 270 बटा दो, 135 होगा या नहीं होगा? बोलो। यस, इसलिए होगा क्योंकि SI तो दो साल का डिवाइड कर लो दो पार्ट में, एक एक साल का मिल जाएगा, तो 135 हो गया। अब देखो ये क्या है, 270 से कितना ज्यादा है? क्या ये 270 से 12.15 ज्यादा है? यस। ये ज्यादा क्यों है आप बताओ? यहां जो अंतर आता है वो दूसरे साल में आता है। CI में जो अंतर होता है SI से वो दूसरे साल में या दूसरे साइकिल में ही आता है। तो ये जो एक्स्ट्रा वैल्यू है, ये जो एक्स्ट्रा वैल्यू है आपकी 12.15 की, ये एक्स्ट्रा वैल्यू क्यों आई होगी? क्योंकि अब हम CI की बात कर रहे हैं, इस पे आपको बताना है कि ये कितना परसेंटेज है। क्लियरली ये 10 नहीं है, 10% अगर निकालते तो 13.5 होता। क्या ये 12 हो सकता है? नहीं, 10 से कम होगा। 10 से कम कितना है? तो आपको कहोगे 6% तो ऑलरेडी बहुत कम होगा, क्योंकि 5% इसका कितना होगा आप खुद देखो, 6 पॉइंट समथिंग होगा, तो ये भी नहीं हो सकता है। आंसर कितना हो गया? सी ऑप्शन 9%। अगर आपको निकालना है तो आप डिवाइड करके देख सकते हो। 135 को 9 से गुणा करो, राइट, 135 को 9 से गुणा करो और देखो आपकी वैल्यू कितनी आ रही है, राइट। मैं ये आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं that you need not to solve questions exactly, you need to learn to look at the options, right. अगर आपको निकालना है तो आप निकाल लो, 13 नवैया आप निकालोगे तो आपको मिलेगा 117 और 5 नवा कितना हो जाएगा आपका 45, इसको जोड़ो कितना हो गया 12.15 मिल रहा है कि नहीं, मतलब 1215 मिल रहा है, यानी 12.15 मिल रहा है, तो answer is going to be 9%। या फिर आप ऐसे कर लो कि इसका 10% निकालेंगे, इसका 10% कितना हो गया 13.5, और 1% निकालेंगे जो कि हो गया 1.35, इसका आप सब्ट्रैक्ट करो तो ये वैल्यू कितनी हो गई आपकी 12.15, तो ये अंतर कितना हो गया 9, वैल्यू कितनी होगी 9%। क्लियर, सही है, alright, is it clear, right. तो देखिए सवाल ये बहुत आसान है, आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में देखे होंगे, बट माय क्वेश्चन वाज कि you just need to learn how to look at one particular question in very different ways. अलग अलग तरीके से कैसे देख सकते हैं, छोटे छोटे सवालों में हम ऑप्शंस को कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, ये बहुत जरूरी है। ये सवाल देखो, कह रहा है जो डिफरेंस है कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट में पच्चीस सौ रुपए पे दो साल के लिए फोर परसेंट पर एनम के हिसाब से वो कितना होगा? फोर परसेंट पर एनम के हिसाब से वो कितना होगा, जरा क्विकली आप सोच के जरा मुझे बताइए। ट्वेंटी फाइव हंड्रेड का आपको अमाउंट दिया हुआ है और आपसे कह रहा है कि फोर परसेंट पर एनम के हिसाब से आपको निकालना है, तो वो वैल्यू कितनी होगी कैलकुलेट करो। देखो आपको पता है कि you think about it, C I S I का अंतर दो साल यानी दो साइकिल यहाँ पर, क्योंकि कंपाउंडिंग एनुअल है, रेट इंटरेस्ट एनुअल है, तो आपका हो गया पॉइंट वन सिक्स परसेंटेज किस वैल्यू का, वो भी पच्चीस सौ का। अब देखो सवाल लगाने में अगर आपने समय ज्यादा बर्बाद कर दिया, मैं आपको एग्जैक्ट निकालना नहीं सिखाऊंगा, यहाँ पर आंसर मार्क करना सिखाऊंगा। आपसे पूछूंगा कि अच्छा ये बताओ कि ये जो वैल्यू है मेरी ये पच्चीस सौ है, इसका अगर मैं निकालता हूं पॉइंट वन परसेंट तो कितना आएगा, आप बताओ। पॉइंट वन परसेंट इसका कितना आएगा, पॉइंट वन परसेंट इसका आएगा टू पॉइंट फाइव। आप मुझे बताओ point one six percent two point five के आसपास ही होगा, थोड़ा सा ज्यादा होगा, तो आंसर क्या चार के अलावा कुछ हो सकता है? नहीं। पर इसी सवाल में जब आप इम्तिहान में जाते हो तो अपना खूब सारा समय जाया करते हो, बर्बाद करते हो आप, क्योंकि आप क्या करते हो, आपको समझ नहीं आता डेसिमल कहां लगाना है, प्रेशर में होते हो, डेसिमल खोज खोज के समय बर्बाद करते हो। Learn like this, point one six percent, what is point one percent, two point five, point one six percent will be little more than two point five, that is only four can be possible. I don't care कि डेसिमल कहां लगाना है, I will mark the answer. Anyways, अब अगर एग्जैक्ट भी निकालना है तो कैसे करोगे? देखिए ये वैल्यू आपको पता है कि जब भी परसेंटेज हटाओगे दो जीरोस गायब हो जाते हैं, तो अल्टीमेटली आपकी वैल्यू बचेगी पॉइंट वन सिक्स इंटू पच्चीस, ठीक है, मिलेगी या नहीं मिलेगी? अब देखो सोलह इंटू पच्चीस ऐसा नंबर है ना जो आपको रटा होना चाहिए, ठीक है, कि ये वैल्यू चार सौ होती है, रटा होना चाहिए क्योंकि बहुत इस्तेमाल होता है। सौ बटे चार होता है, सौ बटे चार कितना हो गया चार सौ, ठीक है, बट ये ध्यान होना चाहिए कि सोलह इंटू पच्चीस चार सौ होता है। अब ये चार सौ अगर मिलेगा तो आप चार सौ ऐसे लिखोगे, फिर दो डेसिमल इधर लगाओगे तो क्या वैल्यू मिलेगी चार, अगर एग्जैक्ट निकालना हुआ तो। ओके, क्लियर और नॉट, सही है। चलो ये सवाल देखो, इस सवाल कह रहा है कि आपका जो कंपाउंड इंटरेस्ट है दो हजार रुपए पे दो साल में, अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट आपका फोर परसेंट पर एनम है फॉर फर्स्ट ईयर और थ्री परसेंट पर एनम है for the second year will be. जरा ये सवाल लगाओ। देखो ये क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि आपका एक अमाउंट है, प्रिंसिपल है टू थाउजेंड का, ठीक है, दो साल में निकालना है। पहले साल में रेट परसेंट आपको दिया है चार परसेंट और दूसरे साल आपको रेट परसेंट दिया है तीन परसेंट, ठीक है। तो आपको बताना है कि आ, क्या होगा टोटल कंपाउंड इंटरेस्ट। सॉल्व करिए जरा, वर्क ऑन इट।
What will be the answer here? Answers काफी करीब हैं, very close, 2.4, 1.0, 0.0, 143 point something something. देखो पहला काम तो आपको ये करना है कि ये प्लस फोर परसेंट है, ये प्लस थ्री परसेंट है, ठीक है। आप कहोगे इसका चार परसेंट मैं क्विकली निकालूंगा, तो फोर परसेंट, वन परसेंट कितना होगा इसका ट्वेंटी, ट्वेंटी इंटू फोर कितना हो गया आपका एट्टी। अब ये वैल्यू कितनी हो गई आपकी, ये वैल्यू हो गई दो हज़ार अस्सी। अब दो हज़ार अस्सी का मुझे तीन परसेंट निकालना है, एक परसेंट कितना हुआ ट्वेंटी पॉइंट एट, हुआ या नहीं हुआ? दो सौ आठ का तीन गुना कितना होगा भैया, छह सौ चौबीस होगा, होगा या नहीं होगा? It will be छह सौ चौबीस। सो अगर ये वैल्यू छह सौ चौबीस होगी तो इसेंशियली आप बात कर रहे हो बासठ दशमलव चार की, ठीक है, बासठ दशमलव चार की। अगर इन दोनों को मैं जोड़ूंगा टोटल इंटरेस्ट निकालने के लिए तो ये वैल्यू होगी एक सौ बयालीस दशमलव चार। कितना हो गया आपका एक सौ बयालीस दशमलव चार, जो कि आंसर आपका हो गया ए ऑप्शन। क्लियर? अब देखिए यहां पर एक बात जो कि बहुत जरूरी है समझना, वरना आप एग्जाम में गलती कर सकते हो। देखिए जब भी कंपाउंड इंटरेस्ट में अगर आपका रेट परसेंटेज यहां भी आर है और यहां भी आर है, जब भी ऐसा होता है तो जो यहां सी आई होता है और जो यहां सी आई होता है, इसको मैं बोलूं सी आई वन, इसको बोलूं सी आई टू, ये भी आपका आर परसेंट से ही चेंज होता है। क्लियर है कि नहीं है? क्लियर है या नहीं है? बट जब ये परसेंटेज आपके क्या होते हैं, डिफरेंट हो जाते हैं, ध्यान से समझना आप, जब ये परसेंटेज अलग-अलग होते हैं, यहां इंटरेस्ट कितना आया अस्सी, यहां इंटरेस्ट आपका कितना आया बासठ दशमलव चार, आया नहीं आया? ध्यान से समझो आप जरा इस बात को ध्यान से अगर अंडरस्टैंड करोगे तो यहां पर तो इंटरेस्ट क्या हुआ, घट गया, the interest is lesser in the next year, क्योंकि वो अगले रेट परसेंट पे पूरा का पूरा डिपेंडेंट है। तो ये जो चीज हम पढ़ते हुए आए हैं कि भाई अगर ये आर परसेंट से बढ़ी, ये आर परसेंट से बढ़ी, तो इंटरेस्ट भी आर परसेंट से बढ़ता है। ये वैलिड ही तभी है जब ये दोनों बराबर होते हैं, right? That's very much clear and very much easy to understand also. यहां पर आपको दिख रहा है कि इंटरेस्ट कम हो गया, तो एग्जाम में ये मिस्टेक मत कर देना कि पहले साल का इंटरेस्ट निकाला और अगला इंटरेस्ट निकालने के लिए हमने फिर से उसको थ्री परसेंट से बढ़ा दिया, क्वेश्चन गलत हो जाएगा। क्वेश्चन इसलिए गलत हो जाएगा क्योंकि ये आपका इक्वल परसेंटेज का केस ही नहीं है, राइट? जो ऑब्जर्वेशन हमारा है कि टेन परसेंट बढ़ा, टेन परसेंट बढ़ा, टेन परसेंट बढ़ा, जब इस तरीके से वो बढ़ता है तो आपका जो इंटरेस्ट होता है वो भी टेन ही परसेंट से बढ़ता है। बट जब मल्टीपल रेट ऑफ इंटरेस्ट आ जाते हैं ना, तो ये चीज नहीं होती है, ये ध्यान रखिएगा आप। So you can sequentially calculate like this, not a problem. या हमेशा जब आप इसको परसेंटेज से रिलेट करते हो तो ये कितना मुश्किल है, आप इसका नेट परसेंटेज निकाल सकते हो। ऐसे आप चाहते, जो लोगों को फॉर्मूले याद हैं इसके, वो कहते हैं कि इसका नेट होगा चार और तीन और बारह बटे सौ, होगा या नहीं होगा नेट परसेंटेज? तो आप कहोगे ये हो जाएगा सेवन पॉइंट वन टू परसेंटेज, होगा या नहीं होगा? सेवन पॉइंट वन टू परसेंटेज का चेंज आपको करना है दो हज़ार के ऊपर, सो 2000 के ऊपर अगर आपको 7.12% का चेंज करना है तो आप सीधा आंसर मार्क करोगे ये, बिना कुछ सोचे हुए। देखो जब भी मैं परसेंटेज चेंज निकालता हूं किसी भी क्वांटिटी का, मैं अगर परसेंटेज चेंज निकालता हूं और मुझे CI कैलकुलेट करना है यहां पर, तो इसका मतलब दिस इंटू दिस होगा, दिस इंटू दिस होगा, कुछ जीरो इधर उधर होंगे, यही होता है प्रोडक्ट में जीरो इधर उधर होंगे। अब 712 में अगर आप 2 से गुणा करोगे तो क्या मिलेगा आपको, 1424 मिलेगा। डेसिमल होगा इधर उधर, left right, I don't care. आप बताओ मुझे सारे ऑप्शंस में डेसिमल एक ही जगह पे लगे हैं कि नहीं? Yes, in all options decimal are at the same place. तो हमें इससे मतलब नहीं है कि मेरा आंसर कितना है, हमें इससे मतलब है कि कौन सी डिजिट्स ऑप्शन में मैच कर रही है। 1424 एक ही जगह दिख रहा है, वह ए ऑप्शन, उसका सही होना उसकी मजबूरी है। ये मैं आपको इसलिए नहीं बता रहा हूं कि आप एग्जैक्टली कैलकुलेट मत करो, तैयारी में करो, लेकिन जब आपको एग्जाम में क्वेश्चन मार्क करना है then you need to know these things. कि हमेशा मैं बता रहा हूं एस्पिरेंट अपना बहुत सारा टाइम डेसिमल में बर्बाद करता है। डेसिमल में कितना फंसना है वो डिपेंड करता है कि ऑप्शंस किस तरह से दिए गए हैं। जैसे यहां ऑप्शन में मैंने बोला कि सारे ऑप्शन में डेसिमल एक ही स्थान पे लगे हुए हैं। अगर एक ही स्थान पे डेसिमल लगे हुए हैं, हमें क्या मैच करना है कि भैया मेरी डिजिट्स क्या आ रही हैं, ना कि हमें ये मैच करने की आवश्यकता है कि भैया मेरी एग्जैक्ट वैल्यू सब कुछ मैच करना है डेसिमल लगा के। No, I just need to match the value. अगर प्रोडक्ट में यही डिजिट आएगी तो डेसिमल इधर उधर कर लो, क्या फर्क पड़ता है, डिजिट तो यही रहेगी ना। Just go and match the digit. 7.12% कैसे आया भैया? 4 और 3 का नेट जो परसेंटेज चेंज होता है यानी CI, वो कैसे निकलता है? 4 plus 3 plus 4 into three by hundred, A plus B plus A B by hundred, मुझे पता है सबको मालूम है, right. The answer is going to be 7.12%। तो ये नेट कंपाउंड इंटरेस्ट हो गया परसेंटेज में, और वो मैंने निकाल लिया 2000 का सीधे, तो आंसर आ गया। Whatever you want to do you do, you will get the answer. ये देखो, ये आपसे क्या कह रहा है कि जो वैल्यू दी है आपको कुछ 9 महीने में क्वार्टरली कंपाउंडिंग आपकी की गई है, what rate percent per annum, ठीक है। अच्छा एक बात बताओ, चलो ये सवाल कर सकते हो, मतलब इसलिए कोई टेंशन नहीं है इसमें, कर लो जरा। यहां पर आपसे ये कह रहा है कि एक वैल्यू आपकी है वो है 32,000, राइट, और आपसे ये कह रहा है कि जो एनुअल रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो आपको निकालना है, और ये कह रहा है कि जो ये 32,000 की वैल्यू है, ये 32,000 नहीं होना चाहिए, फिर 3200 होना चाहिए, राइट, क्योंकि ये 5044 हो रही है, तो यहां पर लिखा 5044। क्वार्टरली कंपाउंडिंग है तो एक साल में 4 क्वार्टर्स होते हैं, 9 महीने में कितने होंगे, 3 साइकिल्स हो जाएंगे, ऐसे 3 साइकिल्स आपकी रिपीट हो जाएंगी, होंगी या नहीं होंगी? आपको यहां पर रेट परसेंटेज कैलकुलेट करना है, जरा करके बताओ क्या होगा। Quickly think about the rate percentage and find it out. करेंगे प्लीज? कुछ लोगों ने आंसर निकाल लिया, ओके।
कुछ लोग कह रहे हैं twenty percent is the answer, कुछ लोग कह रहे हैं कि five percent is the answer. Alright, देखो ध्यान से, सबसे पहली चीज ये होती है, आपको ये देखना होता है कि भैया चेंज कितना है, right. Let me see what is the change from here to here. So आपने कहा जो चेंज है ये अठारह सौ चौवालीस का चेंज है, नेट है कि नहीं है, अठारह सौ चौवालीस का चेंज है। अब जरा एक बात बताओ मुझे कि बत्तीस सौ ये मेरा नंबर है और ये मेरा नंबर अठारह सौ चौवालीस है। आपको साफ साफ दिख रहा होगा कि अगर मैं इसका फिफ्टी परसेंट निकालूं, इसका मैं फिफ्टी परसेंट निकालूं तो ये वैल्यू सोलह सौ आएगी, आएगी या नहीं आएगी? लेकिन मुझे दो सौ चौवालीस और चाहिए, दो सौ चौवालीस और चाहिए। तो आप कहोगे अगर आपको दो सौ चौवालीस और चाहिए तो मेरा एक छोटा सवाल है कि कितने गुना जा सकता हूं? क्या मैं इसको लेके, जैसे क्योंकि ये वैल्यू मुझे साफ साफ दिख रही है कि थर्टी टू हंड्रेड से मुझे फाइव जीरो फोर फोर जाना है, तो मुझे अट्ठारह सौ चौवालीस का इंक्रीज करना है, तो मैंने बोला वही कि पचास परसेंट आपका इतना हो गया, पचास परसेंट आपका सीधे सीधे सोलह सौ हो गया। अब मैं आपसे यही पूछ रहा हूं कि पचास परसेंट अगर मेरा सोलह सौ हो गया तो मैं और कितना जाऊं, और कितना जाऊं? तो आप कहोगे देखो अभी आपको दो सौ चौवालीस और जाना है, तो दो सौ चौवालीस और जाने के लिए आप सिंपली कहोगे थर्टी टू टाइम्स अगर एट तो जा नहीं सकते, लेकिन हाँ थर्टी टू टाइम्स सेवन जा सकते हो आप, क्योंकि थर्टी टू टाइम्स सेवन आपका कितना होगा दो सौ चौबीस, राइट। सो आपने कहा कि ये वैल्यू मैं जा सकता हूं, सेवन परसेंटेज चला गया, दो सौ चौबीस और चला गया, ये अट्ठारह सौ चौबीस हो गया, बीस अभी और बाकी है, देखना बीस अभी और जाना बाकी है। तो आप कहोगे बीस अगर और जाना बाकी है तो इसका मतलब अगर मैं बीस बटा बत्तीस को थोड़ा सा सोचने की कोशिश करूं and you further simplify it, तो आप कहोगे कुछ वन बाई सिक्सटीन से लेना होगा, तो ये जो वैल्यू आपको मिलेगी ये पॉइंट सिक्स टू फाइव परसेंट मिलेगी। मैं पता है डेसिमल्स में इतना कंफर्टेबल कैसे हूं, देखो मैं कैसे सोच रहा हूं। मैं सोच रहा हूं कि अगर ये ट्वेंटी है तो ये पॉइंट सेवन परसेंट से कम है, पॉइंट सेवन परसेंट से कम है, पॉइंट सेवन कितना होगा ट्वेंटी टू पॉइंट फोर। इसलिए मैंने क्विकली जैसे देखा एक बटा सोलह आएगा, पॉइंट सिक्स टू फाइव से सिक्स टू फाइव से लेना देना है, पॉइंट यहां लग गया। ये जो वैल्यू है आपकी, ये वैल्यू है आपकी fifty seven point six two five percentage है या नहीं है? Tell me, is it so और not, is it so और not? It is fifty seven point six two five percent. अब देखो ध्यान से, अगर आपको थोड़ा सा भी ये चीज ध्यान है कि ये वैल्यू जो अभी मुझे मिली है, जो कि मुझे मिली है कि जो टोटल चेंज है वो आपका आया fifty seven point six two five percent, clear? So can you tell me ये नेट परसेंटेज चेंज कितना है हर एक साइकिल में? हर एक साइकिल में क्या ये चेंज पंद्रह परसेंट का है?
देखिए 15% को जब आप 3 बार लेते हो, अच्छा सॉरी यस यस मैंने थोड़ी सी गलती करी है, मैं समझ गया कि ये कंपाउंड इंटरेस्ट दिया हुआ था per annum, this, this value right yield a compound interest इतना, ठीक है कर लेंगे, चलो कोई नहीं। ये जो आप देख रहे हो पहले इसको देख लो, है ना, जो मैं समझा रहा हूं पहले आप इसको देख लो, फिर उसको हम कर लेंगे। मैंने इस क्वेश्चन में क्या ले लिया है गलती से कि 3200 मेरा इनिशियल प्रिंसिपल है और 5044 मेरा फाइनल अमाउंट है, मैंने ये ले लिया है, लिया है कि नहीं लिया है? सो अगर 5044 मेरा फाइनल अमाउंट है तो आप बताओ कितना इंटरेस्ट होगा। तो मैंने आपको यही बोला, कोई नहीं आप इसको अभी मत देखिए सर, इसको छोड़ दो अभी, मैंने जो लिया है जरा इसको देखो, कुछ गलत और सही नहीं है, जो सीख रहे हो वो सीखो। मैंने बोला कि ये 3200 है और ये अगर 5044 है तो इस केस में कितना परसेंटेज का चेंज है, क्या ये परसेंटेज का चेंज आपको निकल के मिला 57.625? Are you getting it और नॉट, क्लियर नॉट? तो मैं आपसे ये पूछ रहा हूं कि अगर ये वैल्यू जो मैंने अभी आपके सामने लिखी है, let's say whatever I have written in front of you, so अगर मैं आपसे पूछूं कि ये रफ परसेंटेज कितना होगा तो आप कहोगे देखो 20-20 तो होगा नहीं, क्या ये 15-15 होगा 3 बार, राइट, 15-15 3 बार होगा। 15-15 का नेट क्या होता है आपको पता है? देखिए मैं आपको बताता हूं, यहाँ एक्चुअली ये वैल्यू 15 भी नहीं होगी, 1.25 का जो स्क्वायर होता है ये होता है 1.5625, राइट, ऐसा कुछ होता है, राइट। तो ये वैल्यू जो होती है इसको अभी एक्चुअली ये डेटा मैंने गलत दिया तो ये सही बैठेगा नहीं, इसलिए आप टेंशन मत लो, टेंशन मत लो, ठीक है, मैं उस डेटा से करा दूंगा आपको, बट जो लॉजिक है वो क्लियर हो रहा है कि नहीं, अभी इसको मैं हटा देता हूं। लॉजिक देखिए सिंपल सा क्वेश्चन में ये चलेगा मेरा कि मैं यहां से चलूंगा यहां तक, अगर ये फाइनल वैल्यू है, इनिशियल वैल्यू और फाइनल वैल्यू है, तो मैं यहां से यहां जाऊंगा, नेट परसेंटेज चेंज कैलकुलेट करूंगा और मैं देखूंगा कि कौन सी वैल्यू 3 बार रखने पे मुझे ये प्रोवाइड कर देगी। यहां चूंकि मैंने डेटा गलत लिया तो वो वैल्यू सही से आएगी नहीं, अभी उस पर नहीं जाते हैं, ठीक है, इसको छोड़ देते हैं। मैं एग्जैक्टली इस डेटा पे आता हूं, अभी सेम डेटा ले लेता हूं ताकि कोई दिक्कत ना हो, बट इससे भी आप थोड़ा कैलकुलेशन देख सकते हो कि परसेंटेज कैसे निकालना है, क्या करना है, काइंड ऑफ दैट। इसको अभी थोड़ा देर के लिए इस डेटा पे वापस आ जाओ, ठीक है। अब बताओ मुझे कि ये वैल्यू जो है मेरी 5044 की है और ये वैल्यू मेरी कितनी है 32 और आपका ट्रिपल जीरो, ऐसे लिख दिया मैंने। अब सही है, अब तो कोई दिक्कत नहीं होगी ना, अब क्लियर है। अब जरा मुझे आप ये बताओ कि ये जो वैल्यू मेरी लिखी हुई है 5044 है ना, ये कितना परसेंटेज है, ये कितना परसेंटेज है net, can you tell me this, how much percentage for entire 3 years, क्योंकि टोटल कंपाउंड इंटरेस्ट आपको दिया हुआ है। तो पहले आप मुझे बताओ कि what is this value in terms of percentage, right. अगर हमने ये निकाल लिया, देखो रफली रफ आइडिया लगाओ तो मैं बताता हूं कैसा लगेगा। देखो ये वैल्यू कितनी है, 10% है, ये वैल्यू 10% है कि नहीं है, दिस इज 10%। अगर ये 10% है तो ये 10% से थोड़ा सा ज्यादा आएगा, आएगा या नहीं आएगा। अब ये वैल्यू अगर आप सॉल्व करोगे, अभी मैंने पूरी कैलकुलेशन आपको कराई है, ये वैल्यू आपको मिलेगी, ठीक है।
राइट। मैं उस कैलकुलेशन में दोबारा नहीं घुस रहा हूं, मुझे पता है कि ये दस परसेंट से थोड़ा सा ऊपर है, एक्चुअली पंद्रह परसेंट से थोड़ा सा उसके आसपास होगा, फोर्टी एट हंड्रेड आपका पंद्रह परसेंट होगा, उसके आसपास होगा, ये वैल्यू आपकी आ जाएगी। और ये जो नेट है आपको पता है ये कैसे मिल रहा है, ये मिल रहा है वन टू थ्री करने से, वन टू थ्री करने से, वन टू थ्री यानी क्योंकि तीन साइकिल्स हैं इसमें थ्री मंथ्स की, थ्री मंथ्स की तीन साइकिल्स होंगी, तो एक वैल्यू कितनी आ जाएगी आपकी फाइव परसेंट की। ये ध्यान रखना आप, जब भी आप पांच परसेंट को तीन बार लेते हो, ये परसेंटेज मैंने जरूर पढ़ाया होगा कि पांच परसेंट को जब भी मैं तीन बार लेता हूं तो आपको जो नेट इंक्रीज मिलता है वो मिलता है पंद्रह दशमलव सात छह दो पांच परसेंट का, मिलता है कि नहीं मिलता है? तो आपको पता चल गया कि रेट जो है थ्री मंथ्स का फाइव परसेंट है, अगर एनुअल पूछ रहा है तो फाइव परसेंट इंटू फोर हो जाएगा, फाइव परसेंट फोर कितना होता है आपका ट्वेंटी होता है। क्लियर हुआ या नहीं हुआ जल्दी बताओ, नॉट डिफिकल्ट, कंफ्यूज इतना मत हो, कंफ्यूज होने वाली चीज नहीं है। हाँ जी, ऑल राइट। देखिए जो फॉर्मूला लगाना चाह रहे हैं वो बिल्कुल फ्री है फॉर्मूला लगाने के लिए, but I don't want you to use formula here. Clear है या नहीं है? फॉर्मूला लगाना है तो फॉर्मूले से भी हो जाएगा, करिए, ओके नो प्रॉब्लम, वो तो आपको ऑलरेडी आता है, मैं उसमें घुसना नहीं चाह रहा हूं। ओके, सभी को क्लियर हुआ कि नहीं? I will explain it once more. मैंने आपको क्या समझाया है कि कंपाउंड इंटरेस्ट को हम परसेंटेज के टर्म्स में सोच सकते हैं कि नहीं सोच सकते हैं? यस। तो अगर ये टोटल इंटरेस्ट है मेरा, ये मेरा प्रिंसिपल है, तो ये कितना परसेंटेज है, ये कितना परसेंटेज है, मैंने इसको कैलकुलेट करके देखा कि ये पंद्रह दशमलव सात छह दो पांच परसेंट है। आप सोचो कि ये कहां से आया? ये आया होगा कि जब हमने एक साइकिल का इंटरेस्ट रेट लिया होगा R percent, R percent, R percent, तो तीन साइकिल का जो नेट है वो आ रहा होगा fifteen point seven six two five percent, right. ये एक स्टैंडर्ड परसेंटेज है फाइव फाइव फाइव, जिसका नेट fifteen point seven six two five percent होता है। ये मैंने परसेंटेज में आपको पक्का बताया होगा, ठीक है। फाइव फाइव का नेट आपको पता होना चाहिए, फाइव फाइव दो बार आपने लिया तो टेन पॉइंट टू फाइव परसेंट है, फाइव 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 अगर तीन बार मैंने लिया तो कितना होगा fifteen point seven six two five percent. जिनको समझ में नहीं आ रहा go to percentage and check it out, okay, clear और नॉट? ओके, सो देखिए यहां पर ये वैल्यू कितनी आ गई। अब जब ये आ गया तो ये कैसे बनता है, ये बनता है पांच परसेंट तीन बार से। तो what is the answer, five percent. Rate तीन महीने का फाइव परसेंट अगर आया है, so five percent into four, because मुझे एनुअल रेट ऑफ इंटरेस्ट चाहिए, दैट विल बी ट्वेंटी परसेंट। हाँ जी, देखो जिनको फॉर्मूले से पढ़ना है वो किताबें खोलें और फॉर्मूले बता देंगे ना क्या है। देखो ये क्वेश्चंस बेसिक क्वेश्चंस हैं, अगर यहाँ आपको टाइम बर्बाद करना है कि मैं भी वो फॉर्मूले लिख के आपको कराऊं, फिर आप गलत जगह आए हो। वो चीज तो किताब में लिखी हुई है, उसको देख लेना। तुम क्यों चाह रहे हो कि वही चीज मैं आपको बताऊं जो हर जगह दुनिया में लिखी हुई है। I just want to add some more value into it, क्योंकि मैं बता रहा हूं लिटरली कि वो फॉर्मूले कोई नए नहीं है। मैंने आपको कल बता दिया कि वो फॉर्मूले क्या हैं। कई बार ऐसा होगा कुछ इक्के दुक्के क्वेश्चन निकलते हैं जहां पर वो वैल्यूज लिखने से थोड़ी अंडरस्टैंडिंग आपकी ज्यादा बेहतर होती है, right. We will do it, don't worry, later जब क्वेश्चंस करेंगे तो जहां कहीं ऐसा होगा वहां मैं आपको बता दूंगा, बट यहां इसकी जरूरत नहीं है। You learn this alternative way. अगर मैं जैसे ही वो लिखूंगा आप उसको समझ जाओगे, फिर आप कहोगे यार वही बेहतर है, समझ में तो आ ही रहा है मुझे, ठीक है। I want you to think differently, इसलिए मैं ये सब कर रहा हूं, प्लीज। और आपको ऐसा नहीं कि आपके क्वेश्चन करने की एबिलिटी कमजोर हो जाएगी, और बेहतर हो जाएगी इससे। अब देखो ये सवाल क्या कह रहा है आपसे कि एक सर्टेन प्रिंसिपल है, वो आपका अमाउंट कर रहा है कितना, 5832, दो साल में 8% पर एनम कंपाउंड इंटरेस्ट है, तो आपको बताना है कि सम कितना है, व्हाट इज द सम। जरा इसको सॉल्व करो, कैसे करोगे? ऑलराइट, ये वैल्यू आपकी होगी 1 और 2, यहां पर आपका हो गया 5832, फाइनल वैल्यू आपकी है, राइट। और आपने यहां पर भी 8% लगाया है और यहां पर भी आपने 8% लगाया है, ये बताना है आपको। Okay, not difficult, very easily you can think. देखो 8 और 8 का जो नेट होता है वो कितना होता है, 16.64% होता है, होता है या नहीं होता है? ओके, 16.64%। अब आप सोचो कि किस नंबर को मैं 16.64% से बढ़ाऊं कि मुझे ये मिले, राइट। आपसे पूछ रहा हूं कि अगर मेरे पास एक नंबर होता लेट से 10,000 और उसको मैं बढ़ाता 16.64% से, कितना मिलता आपको? आप कहते हैं मुझे नंबर मिलता 11664। इसको जरा 2 से डिवाइड करो दोनों साइड, ये मिल गया आपको 5000, और ये अगर आप 2 से डिवाइड करोगे तो आपको मिलेगा 5832। तो ये आंसर कितना हो गया आपका, 5000। What is the answer here? Simply 5000। Okay, आप इसमें सीधे आंसर भी चेक कर सकते थे। देखो मैं आपको दिखा रहा हूं कैसे ऑप्शन एलिमिनेट हो जाते हैं। देखो 5000 है, 5480 है, 5280 है। जब भी इस तरह के क्वेश्चंस हो ना, हमेशा कभी भी सबसे छोटी वैल्यू और सबसे बड़ी वैल्यू को चेक नहीं किया जाता है, हमेशा मिडिल वैल्यू को चेक करते हैं। ये दोनों वैल्यूज मिडिल वैल्यू कहलाती है। मिडिल वैल्यू का मतलब जिनका मान बीच में हो, ऐसा नहीं कि बी ऑप्शन और सी ऑप्शन मिडिल वैल्यूज हैं, नहीं, राइट। जो वैल्यूज मिडिल में है, जैसे ये चार जो वैल्यूज हैं इसमें हाईएस्ट वैल्यू ये हो गई, लोएस्ट वैल्यू ये हो गई, ये आपकी मिडिल वैल्यूज हो गई। तो मिडिल वैल्यूज को आप पकड़ो, क्योंकि इसका फायदा क्या होगा मैं आपको बता दूं। मिडिल वैल्यूज को पकड़ने का ये होता है कि मान लिया मैंने 5200 चेक किया, ध्यान से देखना, इस एल्गोरिथम को समझो। मैंने 5200 चेक किया और 5200 पे मैंने 16% लगाया। अगर मैं इससे आगे निकल गया, अगर मैं इससे आगे निकल गया, इसका मतलब क्या हो गया कि मैंने प्रिंसिपल ज्यादा ले लिया है। प्रिंसिपल अगर ज्यादा ले लिया है तो मेरा आंसर क्या होगा, मेरा आंसर क्या होगा, 5200 से कम होगा, लेस होगा।
अब बावन सौ से लेस कौन सा आंसर है? पाँच हजार। तो क्या होगा करेक्ट आंसर? पाँच हजार, क्योंकि बावन सौ से कम एक ही आंसर। मैं आपको पॉसिबिलिटी बता रहा हूं, देखो ध्यान से। लेट से मैंने एक मिडिल वैल्यू चेक करी, बावन सौ चेक करी और मुझे ये मिला कि मैं इससे आगे निकल गया, तो यानी मेरा आंसर क्या होगा? इससे कम होगा, यानी पाँच हजार होगा। एक ही ऑप्शन इससे कम है। मान लिया कि मैच कर गया फाइनल वैल्यू, मैच करने पे क्या हो गया कि यही आंसर सही है, फिर तो बावन सौ ही सही है। मान लिया बावन सौ सही नहीं हुआ और बावन सौ पे हमने वो परसेंटेज लगाया और हम अट्ठावन सौ बत्तीस से पीछे रह गए। पीछे रह गए इसका मतलब हमारा बेस थोड़ा बड़ा होना चाहिए। अगर हमारा बेस थोड़ा बड़ा होना चाहिए तो बड़ा बेस होना चाहिए, तो अब दो ऑप्शन हुए, या तो ये सी या तो ये डी, राइट। तो क्या होता है आपका, या तो सी होगा या फिर आपका डी होगा। अब बताओ मुझे कि वर्स्ट सिनेरियो में मे बी आपको एक और ऑप्शन चेक करना पड़े सी, क्योंकि सी सही होगा तो सही, गलत होगा तो अगला सही। तो मिडिल वैल्यू को जब भी आप पकड़ के चेक करोगे ऑप्शंस को, और ये आपको डेफिनेट है कि मैं इसको जब क्वेश्चन में लगाऊँगा तो मुझे पता है कि मैं आगे हूँ या पीछे हूँ या बराबर हूँ, तो आपको मैक्सिमम दो ऑप्शन ही चेक करने पड़ते हैं, right. So I will keep on telling you, क्योंकि अभी आप हमारे साथ काफी दिनों तक रहोगे तो मैं आपको बताता रहूँगा कि इस मिडिल वैल्यू का क्या फायदा होता है। मैंने आपको अभी लॉजिक समझाने की कोशिश करी है। Do not check with five thousand. मान लिया आपका सही उत्तर है चौवन सौ और आपने एक एक ऑप्शन पिक करके चेक करना शुरू किया, तो आप पहले पाँच हजार करोगे, फिर बावन सौ करोगे, फिर बावन सौ अस्सी करोगे। तीन चेक करने के बाद आपको पता चलेगा कि चौथा आपका सही है चौवन सौ। मिडिल वैल्यू का फायदा क्या है, मैक्सिमम ऑप्शन अगर आपको चेक करने पड़ेंगे तो दो, right, that is it, nothing more than that. तो I will keep on telling you how you have to do it slowly and slowly. अब जैसे इस क्वेश्चन में अगर आपको ऑप्शन चेक करना था तो कैसे करते, बावन सौ पकड़ते, और क्या लॉजिक है, क्योंकि हमें मिडिल वैल्यूज लेनी है तो बावन सौ हमने पकड़ा, बावन सौ बावन सौ अस्सी में से कुछ भी ले सकते हैं, बट बावन सौ आसान है तो बावन सौ पकड़ूँगा मैं। फिर मैं इस पे चेक करूँगा कि भैया इस पे अगर मैं 16.64% लगा दूँ तो मैं कहां पहुँच जाऊँगा। आप कहोगे पहले इस पे सोचो जरा, 16% लगाओगे तो कहां पहुंचोगे। बावन सौ आपके पास है, इसका 10% कितना होगा, 520 होगा या नहीं होगा। इसका 5% कितना होगा, आप कहोगे 260। इसको जरा जोड़ो कितना आ गया आपके पास, 780। आप कहोगे खाली 15% जोड़ने से ही हम 780 जुड़ के उनसठ सौ पे पहुँच जाएँगे। केवल पंद्रह परसेंट जोड़ने पे ही आप उनसठ सौ पहुँच गए, यानी इसके आगे निकल जाओगे आप। अगर आप इसके आगे निकल जा रहे हो तो आपको छोटा बेस चाहिए, बावन सौ से छोटा बेस चाहिए, यानी आंसर क्या होगा, पाँच हजार। ऑलराइट, क्लियर और नॉट, समझ में आ रहा है कि नहीं? What will be the answer, will be five thousand. चलो अगला सवाल देखो। ये क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि कंपाउंड इंटरेस्ट जो है थर्टी थाउजेंड पे सेवन परसेंट पर एनम के हिसाब से आपको दिया हुआ है फोर थ्री फोर सेवन है।
रेट दिया हुआ है आपको पर एनम, टाइम पूछ रहा है और कंपाउंडिंग नहीं बताई है, तो हम कंपाउंडिंग को क्या मानेंगे, एनुअल कंपाउंडिंग, ठीक है, दैट इज क्लियर। अब आपको बताना है कि ये 4347 जो इंटरेस्ट है वो कैसे मिलेगा अगर 7% का रेट है तो। देखो ये क्वेश्चन कैसे करोगे आप, आप कहोगे फर्स्ट ईयर का जरा देखो ध्यान से, एक साल में कितना मिलेगा आपको, एक साल में आपको कितना मिलेगा, एक साल में आपको मिलेगा सिंपली तीन हजार रुपए, सॉरी इक्कीस सौ रुपए का इंटरेस्ट मिलेगा या नहीं मिलेगा, मिलेगा या नहीं मिलेगा। अगर मैं दो साल की बात करूं तो दूसरे साल आप कहोगे आपको मिलेगा इक्कीस सौ प्लस इक्कीस सौ का सात परसेंट यानी एक सौ सैंतालीस और, तो ये वैल्यू कितनी होगी बयालीस सौ और तैंतालीस सौ सैंतालीस, हुई या नहीं हुई? तो क्या ये काम दो साल में हो रहा है? यस। तो आंसर कितना हो गया, सी ऑप्शन। तीन साल नहीं भाई, दो साल, तीन साल तो होना ही नहीं है। देखो एक तरीका मैं और आपको बता रहा हूं, ध्यान से समझना। ये जो वैल्यू है 4347, अगर आप इसको ध्यान से देखो और आप यहां पर वैल्यू आप देख रहे हो 30,000, मैं आपसे कहूंगा बताओ कि ये कितना परसेंटेज है। तीन से डिवाइड करोगे आप, तो आप कहोगे तीन से का डिवाइड करोगे तो ये मिलेगा 14, ठीक है, तो यहाँ 42, फिर आपको कितना मिलेगा, ये ऐसा मिलेगा 14.49 परसेंटेज। कंपाउंड इंटरेस्ट अगर मेरा 14.49 परसेंटेज है, 7% का रेट है, तो क्या है दो साल में नहीं हो जाएगा? दो साल में 7 और 7 मिला के कितना बनते हैं, सात सात चौदह प्लस उनचास बटे सौ, फोर्टीन पॉइंट फोर नाइन ही बनता है। So we can do like this also, और we can match this also, right? So whatever you want to choose, I always prefer percentage, but this is also one basic understanding only. इक्कीस सौ, इक्कीस सौ प्लस एक सौ सैंतालीस, वी कैन मैच कि भैया इंटरेस्ट मैच कर गया दो साल में तो हो गया आंसर। हाँ जी, ये सवाल देखो, ये भी सवाल देखिए ऐसा है कि दस हजार रुपए का एक अमाउंट है, दो साल after two years, a principal of 10,000 after 2 years compounded annually, the rate of interest annual first year 12% second year will amount to। कुछ भी नहीं करना है आपको, देखो 10% पहले साल, 12% दूसरे साल, कह रहा है फाइनल अमाउंट क्या होगा। आप 10 और 12 का नेट परसेंटेज निकाल लो, 10 12 प्लस एक सौ बीस बटे सौ कितना आएगा आपका, ये आपकी हो गई कितनी वैल्यू 22, और ये वैल्यू कितनी हो गई 1.2, क्या ये आपका 23.2 आ गया परसेंटेज। आप देखो बस जरा कि कहाँ दिख रहा है, 2 3 2, बी ऑप्शन। हाँ जी, बी के अलावा क्या सही होगा, कुछ नहीं, बहुत ही आसान। ऑलराइट, बिकॉज 10,000 पे आपको 23.2% बढ़ा देना है, दैट विल बी। तो यहां सीधा परसेंटेज यूज करो, कुछ नहीं करना है और कि ये नेट कंपाउंड इंटरेस्ट हुआ 10,000 पे इसको लगा दो, आपको वैल्यू मिल जाएगी 12320। हाँ जी, अब देखिए क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, ये एक सवाल है कि एक सर्टेन सम है जो कि है रुपीज टू एट्टी नाइन का, वो थ्री ट्वेंटी फोर हो जाता है दो साल में। आपको बताना है कि कंपाउंड इंटरेस्ट क्या होगा। जरा बताओ ये सवाल क्या है, आंसर क्या है। टू एट्टी नाइन आपका कितना हो गया है, three hundred eighty four, sorry three hundred twenty four, three hundred twenty four. क्या आंसर है? बहुत आसान सवाल है। सवाल बस ये है कि क्या आप वो देख पा रहे हो? Tell me the percentage rate of compound interest. आपको मैं सवाल बनाना भी अभी सिखा दूंगा, ठीक है, ठीक है। Five five fifteen by seventeen is the right answer. देखो ध्यान से, अगर इसको आप देखोगे तो आप कहोगे दो साल में क्या होगा कि मल्टीप्लाइंग फैक्टर का स्क्वायर हो जाएगा। Initial value into multiplying factor square will be three twenty four. ये वैल्यू जो आपको दिख रहा है कितना है, एटीन स्क्वायर है। ये वैल्यू कितना दिख रहा है आपको, सेवनटीन स्क्वायर है। तो यहां से मल्टीप्लाइंग फैक्टर निकल गया कि नहीं, एटीन बाई सेवनटीन। अगर ये एटीन बाई सेवनटीन है तो आप इसको बोल सकते हो कि ये one plus one by seventeen है, तो ये आपका रेट परसेंटेज देगा। वन बाई सेवनटीन का परसेंटेज इक्विवेलेंट कैसे निकलेगा, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करोगे, ये आ गया आपका। आपको पता है क्वेश्चन बनाना सीख गए हो आप कि नहीं, राइट। फॉर एग्जाम्पल मैं दिखाऊं आपको, आप जरा एक नंबर सोचना ऐसे ही अपनी मर्जी से। आपने कहा कि मैं नंबर सोच रहा हूं अट्ठारह बटे उन्नीस, राइट। बेसिकली थिंक अबाउट उन्नीस बटे अट्ठारह, एक नंबर ऐसे सोचो। ये आपका क्या है, वन प्लस वन बाई एटीन, ये करस्पॉन्ड करेगा किसको, रेट परसेंटेज को। अब सवाल ऐसे बना सकते हो आप कि ये अट्ठारह है तो अट्ठारह का स्क्वायर तीन सौ चौबीस, उन्नीस का स्क्वायर कितना हुआ तीन सौ इकसठ। ऐसे दे देना, दो साल का बोल देना मामला है, बताओ रेट परसेंटेज क्या है। क्लियर? आप कहोगे यहां से रेट कितना आ जाएगा, सॉल्व करोगे तो उन्नीस बटे अट्ठारह, सॉरी रेट आपका वन बाई अट्ठारह को करस्पॉन्ड करेगा because it's a question of simply one by eighteen increase, तो आपका हंड्रेड बाई एटीन आपका हो गया। Okay, hundred by ten is fifty by nine, तो फाइव फाइव बाई नाइन हो गया। ऑलराइट, पता है आपको क्यूब भी यूज कर सकते हो यहाँ पर, that's not a problem, even you can use a cube and find the answer. मैं एक एग्जाम्पल आपको दिखाता हूँ, जैसे आप इसके बारे में सोचो, six upon seven, basically let's think about seven upon six. अब मैं इस मल्टीप्लाइंग फैक्टर को ऐसा बना दूं, सेवन क्यूब अपॉन सिक्स क्यूब, तो ये वैल्यू कितनी हो गई थ्री फोर्टी थ्री, ये वैल्यू कितनी हो गई आपकी टू वन सिक्स। तो आप कहोगे अगर टू वन सिक्स मेरा तीन साल में, थ्री इयर्स में थ्री फोर्टी थ्री का अमाउंट कर देता है, तो बताओ कि यहाँ पर परसेंटेज कितना है रेट। आपको पता है कि ये सात बटे छः है, तो वैल्यू जो आएगी वो वन बाई सिक्स को करस्पॉन्ड करेगी। वन बाई सिक्स से sixteen two by three percent.
Learn how the questions are framed, है ना। अगर आप, बट पता है प्रॉब्लम क्या है, जब भी आप इन क्वेश्चंस को फॉर्मूले की तरह देखोगे, फॉर्मूलों से करने की कोशिश करोगे, तो ये अंडरस्टैंडिंग कभी बिल्ड नहीं होगी आपकी, नेवर। ऑलवेज अंडरस्टैंड कि formulas are by product of your understanding, they are not having any absoluteness. जो आपकी अंडरस्टैंडिंग है उसी का बाई प्रोडक्ट है आपका फॉर्मूला। सो, अगर आपकी अंडरस्टैंडिंग है तो फॉर्मूले भी आप बेहतर तरीके से यूज कर पाओगे, you will use them anyway, जब भी नीड होगी कर लोगे, दिक्कत नहीं होगी। बट जब आपकी क्लियर अंडरस्टैंडिंग है कि okay this is percentage, you know how to frame questions now, right, कि आप कैसे अच्छे अच्छे सवाल बना सकते हो, खुद बना लो बैठ के। जो एग्जामिनर ने एक सवाल मैंने आपको दिखाया, दिस इज द आइडिया ना, इस आइडिया पे कैसे सवाल बनेंगे आप खुद बना लो। तीन साल का मैंने आपको बना के दिखा दिया। अब एग्जामिनर जानते हो क्या खेल कर सकता है आपके साथ, मैं बताता हूँ। वो इतना खेल और कर सकता है कि इसको भी 1.5 से मल्टीप्लाई कर देगा, इसको भी 1.5 से मल्टीप्लाई कर देगा। आपको पता है आंसर नहीं बदलेगा। अगर मैं आपसे बोलूं कि आपका जो अमाउंट है वो मैं 1.5 से मल्टीप्लाई करके दे दूं दोनों साइड, क्या हुआ, सिर्फ डेटा चेंज हुआ, आंसर रेट परसेंट उतना ही रहेगा। तो ये एग्जाम में कर देते हैं वो लोग कि डेटा में मल्टीप्लाई करके कुछ दे दिया कि आपको पता हो कि भैया डिवाइड करने से कुछ सिंप्लीफिकेशन पॉसिबल है, तो वो एक सिंपल वन स्टेप कैलकुलेशन आ जाता है बस, ठीक है। ये सवाल देखो, एक सर्टेन सम ऑफ मनी है वो इतना हो जाती है तीन सालों में, तो आपको कंपाउंड इंटरेस्ट बताना है। अब देखिएगा जब आपको परसेंटेज निकालना है तो ये तीन जीरो यहां तीन जीरो यहां, इनका कोई काम नहीं, हटा दो इनको। What is more important for you now कि तीन साल में 2048 जो है ये वैल्यू आपकी हो गई 2916, तीन सालों में, three years. That is something which is important for you. अब बताओ जरा इसका आंसर क्या है, solve it please, think about it, it's not difficult. आप अगर इसको डिवाइड करोगे तो आपको सब कुछ दिखने लगेगा। या तो आप डिवाइड करो या आप परसेंटेज चेंज सीधा निकालने की कोशिश करो कि what is the percentage change here. Okay, what is the compound interest. देखो कोई पूछा डेटा हमेशा स्क्वायर या क्यूब ही रहेगी क्या? देखो आप पता है कि आप फिर से रटने की कोशिश कर रहे हो, डेटा जो रहेगी उसकी देख लेना। This is one of the type of questions. हाँ जी, इतना दिल से क्यों ले रहे हो चीजों को? रटना उन्हें पड़ता है ना, समझ नहीं आती है, हम क्यों रटेंगे? Okay clear. So somebody is getting 12.5%, okay, अट्ठारह बटे सोलह बन रहा है, कुछ लोग कह रहे हैं वन बाई एट तीन बार हुआ है। अब देखो ध्यान से यहां पर कि आपका जो टास्क है वो यही है कि ये 2916 जो है अपॉन 2048 है। अगर आप ये निकालते हो तो आपको क्या मिलेगा, मल्टीप्लाइंग फैक्टर का होल क्यूब, क्योंकि तीन साल का मामला है तो तीन मल्टीप्लाइंग फैक्टर आपस में क्यूब हो जाएंगे। Okay, now the task is कि इसको हम सिंप्लीफाई करें। इसको सिंप्लीफाई करके बताओ जरा क्या वैल्यू आ रही है।
आप फ्रैक्शन में रखो इनको, कोई तकलीफ नहीं है, keep them in fractions, right. इनको फ्रैक्शन में रखो और बताओ मुझे कि क्या वैल्यू आ रही है। अच्छा, इन दोनों का जरा गैप देखो ध्यान से पहले कितना है। अगर आप इन दोनों का गैप देखोगे तो आप कहोगे सिंपल सी बात है कि भैया 48 से मुझे 16 पे जाना है, तो 52 और 16 तो एक हो गया, 68 हो गया। क्या आपको ये वैल्यू 868 दिखाई दे रही है? Alright, are you getting this value to be 868? Clear और नॉट? टेल मी। ये इतना गैप है इनके बीच में। अब क्वेश्चन क्या है कि इनको हमें करना है डिवाइड। इनको अगर हम डिवाइड करें तो किस नंबर से पहले डिवाइड करें? लेट से आप कहोगे कि इसको पहले 4 से डिवाइड करो। 4 से क्यों डिवाइड कर रहा हूं? क्योंकि मुझे ये क्यूब दिख जाएगा साफ साफ। देखो 512 आपको पता है कि क्यूब होता है कि नहीं, मैंने जो बोला वही उसी पे सवाल है। 512 is the cube of 8, तो मैंने इसलिए कहा कि अगर मैं इसको डिवाइड करूंगा लेट से 4 से तो मुझे ये 512 मिल जाएगा। इसको भी 4 से डिवाइड करो तो ये हो गया चार सत्ते अट्ठाईस और चार ट्वेंटी नाइन बना क्योंकि 30 टाइम्स 120 होता है, तो ये बन गया आपका। क्या आपको दिख गया फॉर्मेट कि this number is nothing but seven by eight का होल क्यूब? ऐसा है क्या? सेवन बाई एट नहीं है, नाइन बाई एट है। नाइन बाई एट का whole cube, nine by eight का होल क्यूब अगर हुआ तो आपने कहा कि मेरा मल्टीप्लाइंग फैक्टर नाइन बाई एट आ गया। अगर मल्टीप्लाइंग फैक्टर नाइन बाई एट होता तो रेट का लेना देना वन बाई एट से हो गया। वन बाई एट क्या होता है आपका? 12.5%। That is a simple question, right? Clear है कि नहीं है? सो देखिए, हमेशा ये ध्यान रखना है कि थोड़ा सा आपको ये आइडेंटिफाई करना जरूरी है, लेकिन अगर आपको क्लैरिटी है तो मुश्किल नहीं होगी। क्लैरिटी है, आपको पता है 3 साल का मसला है, सिंप्लीफाइड मल्टीप्लाइंग फैक्टर कैसे आएगा जब मुझे कुछ क्यूब्स दिखें। क्यूब्स दिखें तो आप डिनोमिनेटर अगर देखते तो आपको दिखता कि 4 से डिवाइड करने 512 बनेगा, हो गया, right, nothing difficult, all right. अभी टाइम कितना हो गया? 12:40 हो गया ना, ठीक है, तो अभी क्लास क्लोज करेंगे, राइट। तो देखिए अभी क्या करना है, आज हमने कुछ आसान आसान से प्रश्न किए ताकि आपको थोड़ी सी कहते हैं ना थोड़ा सा पेस हो जाए, थोड़ा वार्म अप हो जाए आपको। मैंने ज़्यादा लोड आज कॉन्सेप्ट्स का नहीं दिया आपके ऊपर, बट कल वो लोड दूंगा मैं आपको, right, because we need to learn C I S I 3 years and beyond. उससे ज़्यादा कैसे, कुछ और स्पेशल केस है सी I S I के। साथ ही साथ आपको इंस्टॉलमेंट में बहुत प्रॉब्लम है, मुझे पता है, राइट। सो इंस्टॉलमेंट में भी आपको डे आफ्टर टुमारो हम इंस्टॉलमेंट कर लेंगे maybe, right, that's it, right. So इसके बाद फिर हम क्वेश्चंस करेंगे। सो आपको अपडेट करूंगा, कल तो क्लास होनी है, परसों सैटरडे है शायद ना, परसों सैटरडे का भी मैं कंफर्म नहीं हूँ, right, I let you know about that also. But ये करना है मुझे कि आपको जो भी टॉपिक मैं करवाऊंगा उसमें आप कॉन्फिडेंट होगे अगर आप उस पर थोड़ा सा भी काम करते हो अपनी तरफ से, क्वेश्चंस लगाते हो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को भी प्रैक्टिस करिए सेलेक्टिव, बाकी मॉक्स में जब भी अपने तरीके को बदलने की कोशिश करिए, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। ये चीज़ें मुश्किल नहीं है। मैं आपको एक छोटी सी बात बोलूंगा, ये चीज़ें जो हैं they are very simpler one. मैं आपको बताऊं, अगर कोई किताबों से मैथ नहीं पढ़ेगा, ऑब्जर्वेशन बेस्ड मैथ्स करेगा, वो खुद से चीज़ें सीखने की कोशिश करेगा, तो वो ऐसे ही सोचेगा, क्योंकि वो आसानी से क्या करेगा, आइडेंटिफाई कर लेगा कि हाँ अच्छा ऐसा हो रहा है, वैसा हो रहा है, ऐसे तो ऐसे हो रहा है। तो ये प्योर अंडरस्टैंडिंग बेस्ड मैथमेटिक्स है। एप्टीट्यूड क्वेश्चन जो मैं करवा रहा हूं, it is just purely based on your own natural understanding. ये मोस्ट नेचुरल तरीका है क्वेश्चंस को करने का, ठीक है। तो इतना आप ध्यान रखिए कि ये कुछ एलियन चीज नहीं है, बट आपने शायद कभी इस तरह से सीखा नहीं है, कोशिश नहीं करी है, तो आपको इंट्यूटिवली ये चीजें नहीं पता चली जो मैं बता रहा हूं, ठीक है। It's nothing complex, very easy. लेकिन इनको कहते हैं इस दिशा में चलने की जरूरत है। अगर आपने सोचा कि बस मैंने देख लिया, मुझे मजा आ रहा है, तो एग्जाम में मजा निकल जाएगा फिर, क्योंकि फिर आप ये सब चीजें यूज नहीं कर पाओगे। यू हैव टू इंश्योर कि जब भी आप क्वेश्चंस करोगे, जब भी आप क्वेश्चंस करोगे तो you will try to think little differently. मेरा ऑब्जेक्टिव यही है, सोचने की कोशिश करोगे, आपको ये सब चीजें धीरे धीरे करके क्लियर होती जाएंगी और आप इनको एग्जाम में यूज कर पाओगे। बिकॉज ये ऐसा नहीं कि मैं कोई शॉर्टकट बता रहा हूं आपको, they are pure fundamentals, actual fundamentals before formulas. फॉर्मूले की पहले की कहानियों को हम यूज कर रहे हैं कहीं ना कहीं डायरेक्टली। तो you will be able to use this exam, it is not a shortcut. लोग कई बार कहते हैं कि ये चीजें एग्जाम में नहीं लगती हैं, राइट, क्योंकि आप कभी सोचना ही नहीं चाहते हो, समझ रहे हो ना आप। If you start thinking you will use this in exam. Option भी एलिमिनेट करोगे आप, जो मैं बताता हूं कि डेसिमल के बारे में नहीं सोचना है, सोचोगे, सब कुछ आप कर पाओगे अगर आप इस पे काम करोगे। तो मेरा एक छोटा सा रोल है कि मैं कोशिश कर रहा हूं कि आपको दिशा दिखाऊं कि this is the direction you should move on. अब उसके बाद पता है घर पे आप बैठे हो, आप पढ़ रहे हो, तो क्या आप इन इन पे काम कर रहे हो या नहीं। इसको रट के जाओगे तो कुछ नहीं होगा, हाँ जी, क्योंकि रट के जाने से कुछ नहीं होगा। मैं आपको ऐसा कुछ पढ़ा ही नहीं रहा हूं कि आप रट के कुछ कर सकते हो इसमें, राइट, सिवाय ए बी रूल के। ए बी रूल ऐसा था कि आप उसको रट भी लो तो अच्छा काम करेगा आपके एग्जाम में। But if you want to solve questions the way I do, आपको थोड़ा इन्वॉल्व करना पड़ेगा मेरे साथ और थोड़ा सा काम करना पड़ेगा कि आप घर पे जाके भी इन चीजों को जब भी क्वेश्चन पढ़ोगे तो you will try to think. Memory से स्कैन करके नहीं निकालोगे कि इसका सॉल्यूशन कैसा होता है, you will just try to think, okay कि ये स्ट्रक्चर है, इसमें हम ऐसा कर सकते हैं। हाँ जी, चलिए धन्यवाद। See you tomorrow at 11:30 AM once again. Thank you so much.